बना है। चलिए तो पहला क्वेश्चन देख रहे हैं सामान्य अध्ययन में, भारतीय क्रांतिकारियों ने अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना कब किया था? कब किए थे भारतीय क्रांतिकारियों ने अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना? तो आपको पता होना चाहिए कि गदर पार्टी की स्थापना कौन किए थे। पंजाब के लाला हरदयाल राय की इसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही थी गदर पार्टी के लिए। और प्रमुख नेता उनके कौन कौन थे? मोहम्मद जो बरकतुल्लाह थे, है ना, फिर भगवान सिंह थे, रामचंद्र और कौन थे, सोहन सिंह भकना थे, ये लोग थे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? करेक्ट आंसर बी, 1913 में। अगला प्रश्न बताइएगा, चौदह बड़े वाणिज्य बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? चौदह बड़े वाणिज्य बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो आंसर क्या बोलिएगा? यह हुआ था उन्नीस जुलाई को, उन्नीस जुलाई 1969 को हुआ था। चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, है ना। आंसर बन जाएगा करेक्ट आंसर बी। अगला बताइएगा कि गुरु गुरु केलुचरण महापात्रा के नाम मुख्यतः निम्नलिखित में से किस नृत्य से संबंधित है? किस नृत्य से, से है? तो आप बोलोगे ओडिशी से है। किस नृत्य से है? ओडिशी से है। और यह उड़ीसा राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम किस राज्य का है बता दीजिएगा? तो यह केरल राज्य का है, है ना। किस राज्य का है? केरल का है। और कथक, तो कथक आप बोलिएगा यह उत्तर प्रदेश का है। और सतरिया तो यह असम का है। शास्त्रीय नृत्य है ये सब। बताइए, विश्व विश्व व्यापार संगठन W T O world trade organisation की मुख्यालय कहाँ पर है? तो आंसर क्या बताइएगा आप? आंसर जो है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। करेक्ट आंसर बी बनेगा आपका, सी बनेगा। और इसकी स्थापना कब होती है तो ये भी याद रखें उन्नीस सौ पंचानवे में की गई है, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से कौन भारत के पूर्व राष्ट्रपति नहीं रहे हैं? कौन नहीं रहे हैं? आपको पता है आर के नारायण रह चुके हैं, ज्ञानी जैल सिंह भी और ज्ञानी शंकर दयाल शर्मा भी, लेकिन विश्वनाथ प्रताप सिंह नहीं रहे हैं। तो आंसर क्या बन जाएगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा। यह भारत के हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं विश्वनाथ प्रताप सिंह। बताइएगा, संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन, कौन सा जो है लक्ष्य, लक्ष्य संख्या एक है? कौन सा है लक्ष्य संख्या एक? तो आइए देख लेते हैं इसमें कौन सा है। उद्योग, नवाचार और बुनियादी ढांचा, कम असमानता, भूख, शून्य भूख या गरीबी नहीं। तो आंसर बनेगा इसमें हम लोग का गरीबी नहीं। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। यह जो है संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के संदर्भ में यह जो है लक्ष्य संख्या नंबर एक है।
अगला प्रश्न देखेंगे, और लक्ष्य संख्या नंबर दो जो है पता है क्या है? भूखमरी से मुक्ति। और नौवां लक्ष्य पता है क्या है? उद्योग, नवाचार और बुनियादी ढांचा। और दसवां क्या है? असमानता, कम असमानता है। मतलब कि यहाँ पे आपका दे रखा है ये नौवां, ये है आपका दसवां, और ये है दूसरा, और ये है पहला। अगला प्रश्न बताइएगा, B S E B, B S E B का अर्थ क्या है बताइएगा? B S E B, B S E B का फुल फॉर्म बता दीजिए क्या होगा? तो आप बोलिएगा कि बिहार स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड। क्या बोलिएगा? Bihar state electricity board. Correct answer हम लोग का बी करेक्ट आंसर होगा। यह जो इसकी स्थापना होती है यानी विद्युत अधिनियम 1948 के तहत, 1948 के तहत होती है, एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठावन को होती है। और इसे बिहार में विद्युत उत्पादन, संचरण, वितरण तथा संबंधित गतिविधियों के लिए स्थापित किया गया था ना। तो बिहार राज्य विद्युत जो सुधार अंतर्गत योजना 2012 के तहत बोर्ड को पांच कंपनियों में बांटा गया था। एक नवंबर 2012 से प्रभावी हुआ ये कंपनी। कौन कौन? तो आपको पता है होल्डिंग कंपनी, फिर B B H P C L जो बिहार राज्य विद्युत संचरण लिमिटेड कंपनी है, और B S P, B S P T C L है, है ना, और है B S P G C L है, और S B P D C L है, यानी उत्तर बिहार विद्युत वितरण कंपनी है। अगला देखेंगे हम लोग कोलेरू झील किस राज्य में है? कोलेरू बताइएगा तो आंध्र प्रदेश में है। करेक्ट आंसर बी बनेगा, आंध्र प्रदेश में है। वेम्बनाड और अष्टमुदी झील किस राज्य में है? तो आप बोलिएगा केरल में है, है ना। और कोडाकलाइल और या फिर काली वैली झील ये किस राज्य में पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है। नैनीताल हो गया, राकस ताल हो गया, माला ताल हो गया, देवताल हो गया, खुरपा ताल हो गया, ये सभी कहाँ पड़ता है? उत्तराखंड में हो गया। तो आंसर हम लोग का करेक्ट आंसर बी। नेक्स्ट बताइएगा, भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी कब किया था? भारत, भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों में खेलों की मेजबानी किस वर्ष की थी? तो आंसर क्या बन जाएगा? करेक्ट आंसर बी, 2010 में। 2010 में नई दिल्ली में हुआ था। और 2018 में, तो 2018 में हुआ था कहाँ पे? यह ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, गोल्ड कोस्ट में। और 2012 में कहाँ पे हुआ था? तो 2012 में आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि 2012 में कहाँ पे हुआ था। 2006 में ऑस्ट्रेलिया में ही हुआ था, मेलबर्न में हुआ था। 2014 में स्कॉटलैंड में हुआ था, ग्लासगो में। 2022 में बर्मिंघम में हुआ था, इंग्लैंड में। तो 2024 में कहाँ पर हुआ है ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला बताइए, भारत का जो है राष्ट्रीय विरासत पशु कौन है? भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु कौन है बताइए। तो आंसर बोलिएगा हाथी है। करेक्ट आंसर सी बनेगा, हाथी।
यह जो है हाथी, यह राष्ट्रीय विरासत पशु का दर्जा दिया गया था। इसकी घोषणा जो है अक्टूबर 2010 में दिया गया था। इसको कब दिया गया था? तो 2010 में, अक्टूबर 2010 में दिया गया था। और इसकी घोषणा पर्यावरण मंत्रालय द्वारा किया गया है। और एशिया के करीब 60% हाथी जो है कहाँ पे निवास करते पता है आपको? भारत में। अगला प्रश्न देखिए, बुद्ध का जन्म हुआ था, कब हुआ था बुद्ध का जन्म? तो आंसर बोलिएगा करेक्ट आंसर ए, पाँच सौ सड़सठ ईसा पूर्व पहले हुआ था। कहाँ पे हुआ था? कपिल वस्तु के लुम्बिनी जगह पे हुआ था, जो साल वृक्ष के उपवन ग्राम में हुआ था उनको, उनका जन्म। अगला बताइएगा कि मंगल ग्रह अपने कक्ष पर एक चक्कर लगाने में कितने समय में पूरा कर लेता है? कितने समय में पूरा कर लेता है एक कक्ष? तो आप बोलिएगा एक दिन में। करेक्ट आंसर बी बनेगा। यानी उसका एक साल पता है कितने दिनों का होता है? हमारे पृथ्वी जहाँ पे एक साल होता है उसका टू टाइम्स वहाँ पे एक साल होता है, मतलब छः सौ सतासी दिन करीब में जो वहाँ पे है एक साल पूरता है। बताइएगा, कलचुरी की राजधानी थी। कलचुरी यह पूर्व मध्य के आधुनिक जो जबलपुर के आसपास के कलचुरी राजवंश के जो शासक थे लोग, बताइए कहाँ पे होगा कलचुरी की राजधानी? तो आंसर बोलिएगा आप त्रिपुरी। करेक्ट आंसर डी बन जाएगा, त्रिपुरी। अगला बताइएगा, तारीख फिरोज शाही लिखी गई थी, किसके द्वारा लिखी गई थी? तो यह लिखी गई जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा। आंसर डी बनेगा, जियाउद्दीन बर्नी। अगला बताइएगा, तुलसीदास डैश के शासनकाल के दौरान थे। तुलसीदास किसके शासनकाल के दौरान थे? तो अकबर के। आंसर ए बनेगा अकबर के। अकबर और जहांगीर के ये थे, समकालीन थे तुलसीदास जी। अगला प्रश्न देखें, निम्नलिखित में से कौन सा पद्म विभूषण का पहला प्राप्तकर्ता था? कौन थे बताइएगा? तो आंसर क्या बताइएगा? पहले तो सर्वप्रथम जो है सत्येंद्रनाथ बोस जी को प्रथम प्राप्त करता है साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में। कब मिला था इनको? 1954 में, उन्नीस सौ चौवन में। और हरगोविंद खुराना जी को तो यह 1969 में, 1969 में यह जो इनको विज्ञान एवं अभियांत्रिक मतलब इंजीनियरिंग के क्षेत्र में दिया गया था, है ना। और J R D Tata, J R D Tata को कब? तो 1955 में। कब? 1955 में व्यापार एवं उद्योग के लिए। और जॉन मथाई को कब दिया गया था? तो इनको दिया गया था 1959 में दिया गया था। इनको साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में दिया गया था। अगला आते हैं हम लोग, तो आंसर क्या समझ गए आप क्या है? करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए है, सत्येंद्रनाथ बोस। निम्नलिखित में से कौन मूंगफली का प्रमुख उत्पादक है? मूंगफली का प्रमुख उत्पादक आप बताइएगा, गुजरात है। करेक्ट आंसर बी बनेगा।
नेक्स्ट बताइए कि भारत चीन सीमा को कितने सेक्टरों में बांटा गया है? भारत चीन सीमा को कितने सेक्टर में बांटा गया है? तो आप बोलिएगा तीन सेक्टर में बांटा गया है। वो तीन सेक्टर कौन कौन है? पश्चिमी सेक्टर जो जम्मू कश्मीर पड़ता है, मिडिल सेक्टर जो हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड पड़ता है, तथा पूर्वी सेक्टर में सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश पड़ता है। बताइएगा विश्व प्रसिद्ध जो है फूलों की घाटी उत्तराखंड के किस स्थान पर स्थित है? फूलों की घाटी जो है यह उत्तराखंड के किस स्थान पर स्थित है? तो आंसर क्या बताइएगा? चमोली जिला में। करेक्ट आंसर बी बनेगा, चमोली में है। और यह जो है यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल में जोड़ी गई है, जोड़ा जा चुका है। कब? तो 2005 में जोड़ी गई है। अगला बताइएगा, कह रहा है कि विश्व में भारत उत्पादन में अग्रणी है, किस चीज़ में अग्रणी है बताइए? तो आप बोलिएगा माइका, माइका के उत्पादन में सबसे आगे है भारत। अगला बताइए, और कुल जो है पूरे माइका जो भारत में उत्पादन होती है उसकी 50% अकेला कौन सा राज्य उत्पादन करता है? तो वह है झारखंड उत्पादन करता है। अगला बताइएगा, बरौली तेल जो है परिस परिष्करणशाला, बरौली तेल परिष्करण का शाला जो है स्थापित हुआ था, कब हुआ था स्थापित? तो आप बोलिएगा 1964 में। आंसर करेक्ट सी बनेगा। यह किसके सहायता से हुआ था? तो यूएसएसआर, मतलब कि आप सीधे बोल सकते हैं रूस के सहायता से। बताइएगा, बांग्लादेश में प्रवेश के बाद गंगा नदी निम्नलिखित रूप से जानी जाती है, उनका नाम क्या हो जाता है? तो आप बोलिएगा पद्मा नाम हो जाता है। करेक्ट आंसर डी होगा। बताइए निम्नलिखित में से किस राज्य को, राज्यों में से कौन सा एक साधारण नमक का जो है अधिकतम उत्पादन करता है? नमक, साधारण नमक जो होता है उसका अधिक उत्पादन कौन सा राज्य करता है? तो आप बोलिएगा गुजरात राज्य। आंसर ये बनेगा। अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा भगवान विठोब की स्तुति के, भगवान विठोब की स्तुति में गाया जाने वाला भक्ति काव्य का एक रूप है? बताइए कौन है? तो आप बताइएगा अभंग। करेक्ट आंसर सी बनेगा अभंग। अगला प्रश्न देखिएगा, अमर्त्य सेन अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उनको नोबेल प्राइज किस वर्ष मिला था? तो आंसर क्या बताइएगा, कब मिला था इनको? तो आंसर बोलेगा करेक्ट आंसर बी, उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में मिला था इनको। हड़प्पा सद-, हड़प्पा सभ्यता का निम्नलिखित में से कौन सा स्थल जो है अफगानिस्तान में स्थित है? अफगानिस्तान में कौन है बताइएगा। तो आप बोलिएगा, पहले देखते हैं बालाकोट। बालाकोट कहाँ है? बालूचिस्तान में है ना। बालाकोट कहाँ है? बालूचिस्तान में है। कालीबंगन कहाँ पे? कालीबंगन है भारत के राजस्थान राज्य में। और नागेश्वर कहाँ पे है? नागेश्वर भारत में ही गुजरात राज्य में है। और सोरतुगई, सोरतुगई जो है यह अफगानिस्तान में है दोस्तों, ठीक है। तो आप बालाकोट से क्या याद रखोगे? बालूचिस्तान, कालीबंगन, राजस्थान, नागेश्वर गुजरात और सोरत, सोरतुगई जो है अफगानिस्तान। तो करेक्ट आंसर हमारा राइट आंसर डी बन जाएगा।
अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा जलप्रपात जो है गोवा राज्य में है? गोवा राज्य में कौन है? तो आपको पता होना चाहिए कि गोवा राज्य में कौन है? दूध सागर जो है, दूध सागर जलप्रपात कहाँ पे है? तो यह मांडवी नदी पे है और यह है कहाँ पे? तो गोवा में है, है ना। शिव समुद्रम जलप्रपात आपको पता है किस राज्य में है? यह कर्नाटक में है, कावेरी नदी पे है। और गोकाक, गोकाक जलप्रपात जो है यह घटप्रभा नदी पे है, यह भी कर्नाटक में है गोकाक भी। और डुडुमा, डुडुमा जलप्रपात यह जो है मंचकुंड नदी पर है, यह उड़ीसा और आंध्र प्रदेश की सीमा पर है। तो आंसर क्या बन गया हमारा? करेक्ट आंसर डी बन गया। और दुधवा टाइगर रिजर्व जो है वो आपका कहाँ पे है? तो उत्तर प्रदेश में, ये दूध सागर आपका जलप्रपात है। अगला बताइएगा, पारो शहर कहाँ का प्रसिद्ध एक पर्यटन स्थल है? पारो शहर कहाँ का एक पर्यटन स्थल है? तो आंसर क्या बोलिएगा आप? भूटान का है। करेक्ट आंसर है भूटान का है। पारो घाटी स्थित जो है नगर जिला जो है मुख्यालय है। अगला बताइएगा, भारतीय राष्ट्रीय तिरंगा के अशोक चक्र में कितनी आराएं हैं? कितनी आराएं हैं? तो आपको पता होना चाहिए, ये तो बहुत ही सिंपल है। इसमें ये कितनी तिलियां हैं ये पूछा गया है, तो कितनी है बता दीजिए। आंसर बोलिएगा ट्वेंटी फोर, चौबीस है टोटल। इसको स्पोक्स कहते हैं हम लोग, है ना। आगे बताइएगा, क्वेश्चन बोल रहा है कि voting for the Mahatma, waiting for the Mahatma शीर्षक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है बताइएगा। तो इस शीर्षक पुस्तक के लेखक का नाम है आर के नारायण। कौन लिखे हैं? R K Narayan ji. Correct answer C बनेगा। अगला प्रश्न बताइएगा कि निम्नलिखित में से कौन मौर्य शासकों का सही कालाक्रम अनुसार में क्रम है? कौन सा है बताइएगा। काल कालक्रम अनुसार में उनका क्रम कौन सा है? तो आप बताइएगा। इसमें सबसे पहले चंद्रगुप्त, बिंदुसार, उसके बाद अशोक आते हैं। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी बन जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो हर्षवर्धन का शासनकाल जो है लगभग कितनी अवधि तक था बताइए, कब तक था? तो आंसर बोलिएगा चालीस वर्षों तक था। कब से कब तक? छः से छः से लेकर के छः सौ सैंतालीस ईस्वी तक इनका था, मतलब लगभग चालीस इकतालीस वर्ष तक इनका सत्ता कब्जा रहा था। आंसर बन जाएगा करेक्ट डी। बताइएगा, प्राचीन भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा चिकित्सा के क्षेत्र में प्रसिद्ध था? कौन चिकित्सा के क्षेत्र में प्रसिद्ध था? तो आंसर बोलिएगा चरक। चरक जो थे यह आयुर्वेद चिकित्सक थे, है ना। और बाणभट्ट, बाणभट्ट क्या थे? तो यह संस्कृत गद्य लेखक थे। और विशाखदत्त क्या थे? तो यह नाटककार हैं। और हरिसेन यह संस्कृत कवि हैं। अगला बताइए, मगध में मौर्य साम्राज्य के तत्कालिक उत्तराधिकारी कौन थे? तत्कालिक उत्तराधिकारी कौन थे? तो आप बोलोगे शुंग थे। अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या कर पुष्यमित्र शुंग ने शुंग राजवंश की नींव डाल दी थी। तो आंसर बन जाएगा करेक्ट आंसर डी।
अगला बताइएगा, तत्वतः वर्ण व्यवस्था डैश पर आधारित थी, किस पे आधारित थी? तो आंसर बोलोगे उपजीविका पे। आंसर सी बनेगा, उपजीविका पे थी आधारित। भारत का विभाजन किया था, किया गया था, किनके द्वारा किया गया था भारत का विभाजन? तो आंसर बोलिएगा माउंटबेटन योजना उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा भारत का विभाजन किया गया था तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। करेक्ट आंसर सी बन जाएगा। बताइएगा, बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किसने किया था? बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना तो आप बोलोगे क्लाइव किया था। आंसर ये बनेगा, क्लाइव के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह जो है गुजरात में है? कौन सा बंदरगाह गुजरात में है बताइए। तो आप आंसर क्या बताओगे? कांडला बंदरगाह जो है यह कहाँ पे है? गुजरात में पड़ता है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। कांडला बंदरगाह कहाँ है? गुजरात में है। अगला प्रश्न देखेंगे, कांडला बंदरगाह का नाम बदल कर अब क्या कर दिया गया है? दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है। इसका ये भी याद रखेंगे, अब इसका नाम दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है। पुराणों की संख्या टोटल कितनी है? पुराणों की संख्या टोटल अट्ठारह है। करेक्ट आंसर बी बनेगा। पुराणों की संख्या कितनी है टोटल? तो अब अट्ठारह है। बताइएगा, हेमकुंड साहिब गुरुद्वारा किस राज्य में है? हेमकुंड साहिब गुरुद्वारा जो है किस राज्य में है? हेमकुंड, तो आंसर क्या बताइएगा? तो यह जो है उत्तराखंड में हेमकुंड। करेक्ट आंसर बी बनेगा। हेमकुंड साहिब गुरुद्वारा जो है यह कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है क्या चांदी बीवी, चांद बीवी जिन्होंने अकबर के बल के सामने समर्पण कर दिया था, अकबर के बल के सामने जो है समर्पण कर दिया था, डैश की शासिका थी। कहाँ की यह शासिका थी? तो आंसर बोलिएगा अहमदनगर की शासिका थी। करेक्ट आंसर ये बन जाएगा। अगला प्रश्न देखें, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने किया था? मुगल साम्राज्य की स्थापना बाबर किया था, आपको पता है। करेक्ट आंसर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, 1526 में जो पानीपत की पहली लड़ाई होती है इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में होती है, जिसमें इब्राहिम लोदी पूरी तरह से हार जाता है। उस समय जो है उसके बाद जीत के बाद मुगल साम्राज्य की स्थापना करता है। अगला देखिए, कह रहा है क्या टीपू सुल्तान शासक थे, कहाँ के शासक थे? तो आंसर बोलेगा मैसूर के। करेक्ट आंसर सी बनेगा, मैसूर के शासक थे। इनके पिता हैदर अली थे, है ना। और सत्रह सौ बिरासी में मृत्यु के बाद टीपू जो थे मैसूर के शासक बने और ब्रिटिश सेना के विरुद्ध जो है लड़ाई लड़ी और अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम की रक्षा करते हुए सत्रह सौ निन्यानवे में बहादुर की आ, मौत हो आ, बहादुर की मौत मारे गए। ये कौन? टीपू सुल्तान।
अगला बताइएगा, निम्नलिखित में से किसे जो है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन संगठन के संस्थापना स्थापना की है? कौन किए हैं इस संगठन की स्थापना ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की? तो आंसर क्या बताइएगा? Correct answer C, Dadabhai Naoroji. कहाँ पे किए थे? तो यह लंदन में किए थे। कब किए थे? तो अठारह सौ छियासठ में। अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है दक्कन पर विजय प्राप्त करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? प्रथम मुसलमान कौन था? तो आंसर बोलिएगा अलाउद्दीन खिलजी। करेक्ट आंसर ये होगा, अलाउद्दीन खिलजी था प्रथम। भारत में प्रति भारत में प्रतिभूति अपीलीय न्याय न्यायाधिकरण यानी सैट की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारतीय भारत में जो है प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण की स्थापना किस वर्ष हुआ था? तो आंसर बताइएगा उन्नीस सौ बानवे में। करेक्ट आंसर सी होगा उन्नीस सौ बानवे। अगला बताइएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे? कौन थे? तो करेक्ट आंसर बोलिएगा आर के शनमुखम शेट्टी थे। करेक्ट आंसर सी बनेगा, आर के शनमुखम शेट्टी थे। अगला प्रश्न देखिए, L S C L S C वास्तविक नियंत्रण रेखा भारत और किस देश के बीच एक प्रभावी सीमा है? एल एस सी बताइए किसका है? आंसर क्या बताइएगा? तो भारत और चीन के बीच में। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न देखिए, किस संशोधन के अंतर्गत संविधान में मूलभूत कर्तव्य को समाविष्ट किया गया है? मूलभूत कर्तव्य किसमें है? तो आपको पता होना चाहिए, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन इसे कहा जाता है बयालीसवें संविधान संशोधन को। तो करेक्ट आंसर बी बनेगा। कब हुआ था? 1976 में। अगला बताइए, काम करने का अधिकार को राज्य के नीति निर्देशक तत्व में निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? काम करने के अधिकार को नीति निर्देशक तत्व में किस अनुच्छेद में रखा गया है? तो आंसर क्या बताइएगा? अनुच्छेद 41। राइट आंसर सी बनेगा, अनुच्छेद 41 में है। अगला प्रश्न देखिएगा, अगले आते हैं हम लोग का सेक्शन जो है सामान्य विज्ञान एवं गणित के क्षेत्र। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है इसमें। रेडियो मतलब ब्रॉडकास्टिंग में आवाज और संगीत मतलब लहरों तरंगे का जो वहन तरंगों में जोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? ये कहलाती है मॉड्यूलेशन। क्या कहलाती है? मॉड्यूलेशन कहलाती है। अगला प्रश्न है कि वो आवृत्ति जिससे एक इलेक्ट्रॉन प्रत्येक कक्ष का चक्कर लगाता है दर्शाया जा सकता है, दर्शाया जा सकता है, दिया जाता है, किसमें दर्शाया दिया जा सकता है? तो आंसर बोलेगा F equal to V by two pi R में। करेक्ट आंसर सी बनेगा हम लोग का।
अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है कि परिपथ का समय जो है स्थिरांक जो प्रेरकत्व एवं प्रतिरोध को दर्शाता है दिया जाता है, कैसे दिया जाता है बताइए। तो आंसर बोलिएगा इसमें correct answer D, L by R. Correct answer यहाँ पे क्या बन जाएगा, एल बाई आर. अगला बताइए, यदि यहाँ पे दे रखा है ये बोर्ड मास है तो इसमें एक्स की वैल्यू फाइंड करना है आपको, बोर्ड मास सॉल्व करो और इसका एक्स की वैल्यू फाइंड कर दो। तो बहुत ईजी है, इसे आप दोस्तों कॉपी पेन लेकर के इसे नोट करिए और नोट करके इसे सॉल्व करिए और एक्स की वैल्यू फाइंड करिए यहाँ पे कि क्या आएगा। आपको बता देते हैं एक्स की वैल्यू करेक्ट आंसर ए आना चाहिए तो करेक्ट होगी आपकी आंसर। ओके, 0.7 आनी चाहिए। बताइए एक हर्ट्ज बराबर कितना होता है, एक हर्ट्ज बराबर कितना होता है, तो आंसर क्या बताइएगा, एक हर्ट्ज बराबर वन साइकिल पर सेकेंड होता है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे। हर्ट्ज जो है यह आवृत्ति की इकाई होती है। हाइपो है, हाइपो क्या है बताओ इसमें दोस्तों, तो हाइपो बताइएगा N A two S O two O three, N O two S O two O three जो है यह क्या है, तो हाइपो है। हाइपो कहने का मतलब है सोडियम हाइपोसल्फेट, सोडियम हाइपोसल्फेट मतलब थायोसल्फेट भी इसे बोल सकते हो आप, है ना। N A two S O four को क्या बोलेंगे, सोडियम सल्फेट बोलेंगे। N A two S O three को क्या बोलेंगे, तो सोडियम सल्फाइड बोलेंगे। और N H S O four को क्या बोलेंगे, सोडियम, सोडियम बाइसल्फेट बोलेंगे, है ना। तो इसे हम लोग हाइपो इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये हाइपो यौगिक कहलाता है N A two S O two S O three. अब देखिए अस्पर, संस, संस्पर्श विधि में जो है उपयोग किए जाने वाला प्रेरक कौन है, संस्पर्श विधि में उपयोग किया जाने वाला प्रेरक कौन है, तो आंसर क्या बताइएगा, correct answer B, V two O five, V two O five मतलब वेनेडियम ऑक्साइड है, वेनेडियम ऑक्साइड है यह, जो 1831 में इस प्रक्रम का जो है पेटेंट ब्रिटिश के जो है सिरका व्यापारी जो पेंटेगिन फिलिप्स ने किया था। बताइएगा सामान्यतः ला सातेलिए, सामान्यतः ला सातेलिए सिद्धांत अभिक्रिया पर निम्नलिखित में परिवर्तन का प्रभाव को घोषित करता है, कौन घोषित करता है बताइएगा। तो आंसर बोलिएगा तापक्रम, दाब, सांद्रता, उपयुक्त सभी। तो आंसर बोल जाएंगे करेक्ट आंसर डी सभी। अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि nitric oxide F E S O four से मिलकर गहरे भूरे सम्मिश्रण बनाता है, इसका सूत्र बताइएगा क्या होगा। तो इसका सूत्र आप बताइएगा F E S O four into N O, S O S E S O four into N O होगा। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए बन जाएगा यहाँ पे।
अगला प्रश्न देखिएगा, क्या कह रहा है नेक्स्ट में कि 150 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर यूरिया क्या देता है? यूरिया क्या देगा? तो यूरिया देगा बायूरेट। क्या देगा? बायूरेट देगा। करेक्ट आंसर ए बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, साल्वे की प्रक्रिया का सह उत्पादन है। साल्वे की प्रक्रिया का सह उत्पादक क्या है? तो आंसर बताइएगा, इसका उत्पाद है कार्बन डाइऑक्साइड CO2 है। करेक्ट आंसर सी बन जाएगा। अगला बताइएगा, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीकृत K two C R two O seven के साथ ऑक्सीकरण कर जो है एसीटोन देता है। कौन देता है एसीटोन बताइएगा? तो आंसर बताइएगा correct answer B, C H three C H C O H into C H three. Correct answer option B बनेगा यहाँ पे आपका, यह एसीटोन देता है, है ना। अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन की जो है नियासिन के नाम से जाना जाता है? कौन से विटामिन को नियासिन के नाम से जानते हैं हम लोग? तो आपको पता हो जाना चाहिए विटामिन बी थ्री को नियासिन के नाम से जानते हैं। ऑप्शन ए होगा विटामिन बी वन को थाइमिन के नाम से, और विटामिन बी टू को किस नाम से जानते हैं? राइबोफ्लेविन के नाम से। तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है विटामिन बी फोर को किस नाम से जानते हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा लवण जो है ग्रीन फ्लेम परीक्षण देता है? कौन देता है ग्रीन फ्लेम परीक्षण बताइएगा? तो आंसर बताइएगा आप correct answer option B, B A C L two, B A C L two यानी बेरियम क्लोराइड। यौगिक जिनमें कार्बन कार्बन द्विबंध होते हैं क्या कहलाते हैं? यौगिक जिनमें कार्बन कार्बन द्विबंध होते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो वे कहलाते हैं एल्कीन्स। क्या कहलाते हैं? एल्कीन्स कहलाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे हम लोग, तो कह रहा है क्या कि विष्णु जी, विष्णु जो विषाणु जो तीन विभिन्न जो है परपोषी पौधों को ग्रस्त करता है वह क्या है बताइएगा। तो आंसर क्या बोलेगा? Correct answer C, L P P one, L P P one correct answer C बन जाएगा, एल पी पी वन। अगला प्रश्न देखिएगा, माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा विषाणु से अलग है क्योंकि यह संवेदनशील है, क्योंकि यह संवेदनशील है किससे? तो टेट्रासाइक्लिन पर है। करेक्ट आंसर डी बनेगा, टेट्रासाइक्लिन। अगला बताइए, सापेक्ष परागकण उत्पन्न देता है, सापेक्ष परागकण उत्पन्न होते हैं किसमें होते हैं परागकण उत्पन्न? तो आप बताइएगा पाइनस में। करेक्ट आंसर सी बनेगा, पाइनस में होते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि अगर पूरा प्ररोह रूपांतरित स्वांगीकारक फलन है तो यह है, तो यह क्या है? फाइलोक्लेड है। तो यह क्या है? फाइलोक्लेड है। करेक्ट आंसर डी बनेगा। फाइलोक्लेड कहने का मतलब है पर्ण, पर्णकाय स्तंभ।
आलू का अग्र शीर्षण जो है अर्ली ब्राइट किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो आंसर क्या बोलेगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा, अल्टरनेरिया, करेक्ट आंसर ए होगा। बताइएगा, साधारणतया मनुष्य में पाए जाने वाला पार्क टेपवर्म है, पाए जाने वाले पोर्क टेपवर्म क्या है? तो इसका नाम है Taenia solium, Taenia solium, correct answer C बनेगा, टेनिया सोलियम। यह जो है रोग उन लोगों से ज़्यादा होता है जो लोग सुअर का जो है कच्चा मांस खाते हैं। अगला बताइएगा, हरा हाइड्रा, हरा हाइड्रा या फिर हरा हाइड्रा, क्लोरोहाइड्रा और विरिडि विरिडिशिमा हरा इस वजह से दिखता है, किस वजह से दिखता है यह? तो आंसर क्या बोलिएगा? आंसर बोलिएगा इसका क्लोरेला वेलगेरिस के साथ जो है सहजीवी सह संबंध के साथ देखती है यह हरा, करेक्ट आंसर सी बन जाएगा। अगला प्रश्न देख रहे हैं यहाँ पे बोडमास का है, जो इसमें आपको इसे सॉल्व करके फाइंड करना है वैल्यू, तो इसे आपको फाइंड करना ही पड़ेगा आपको अपना से, ठीक है। इसको फ्रैक्शन में चेंज करिए और इसको भी, और यहाँ पे डिवाइड है तो मल्टीपल हो जाएगा आपको पता है, और इसे कैलकुलेट करके फिर तब इसको अभी जोड़ना है, तब फिर इसे जोड़ना है और इसे कैलकुलेट करके फिर जो ये आएगा ये टोटल जो जितना रहेगा इसको गुना कर देना है, जब गुना करके आएगा तब इससे इसको डिवाइड कर देना है, तो आपके पास आंसर आ जाएंगे, करेक्ट आंसर डी आएंगे, तो करेक्ट हो जाएगा आपका ये सॉल्यूशन, ठीक है। तो इसे सॉल्व करिए, आपको आपको खुद से अपने से 832 आना चाहिए, करेक्ट आंसर डी। नेक्स्ट बताइएगा, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स एक परजीवी है जो मनुष्य के किस अंग में वृद्धि करता है, किस अंग में वृद्धि करता है? तो आंसर बोलोगे आप आरबीसी में, करेक्ट आंसर ये हो जाएगा आरबीसी में कर। देखिए सामान्य अध्ययन क्वेश्चन आपका क्या, मौर्य काल में पन क्या था, मौर्य काल में पन था क्या? तो पन पता है क्या था इसका ना, थ्री फोर्थ तोले के बराबर चांदी का सिक्का होता था पन, तो आंसर क्या बन जाएगा सिक्का, करेक्ट आंसर डी बनेगा। भारत में प्रसिद्ध शक शासक कौन थे बताना है, भारत में प्रसिद्ध शक शासक कौन थे बताइए, तो आंसर क्या बोलेगा, रुद्रदामन प्रथम थे। शक शासक जो शासक थे वो प्रसिद्ध कौन हुए थे, रुद्रदामन प्रथम हुए थे। बताइए भारत के किस प्रांत में सूफी मत का जो है फिरदौसी सिलसिला लोकप्रिय था बताइए, तो आंसर क्या बोलेगा, बिहार में, करेक्ट आंसर डी बनेगा बिहार। अगला बताइए, दुनिया के एकमात्र समुद्र का नाम बताएं जिसके पास भूमि सीमा नहीं है, वह कौन सा समुद्र है? तो वो नाम है सारगैसो सागर, आंसर सी होगा सारगैसो सागर, जिसके पास भूमि नहीं है क्योंकि यह उत्तरी अटलांटिक महासागर के पश्चिमी देशांतर के मध्य चारों ओर से प्रभावित होने वाली जलधाराओं के मध्य शांत एवं स्थिर जलधारा स्थित है। अगला बताइए, गंभीरा या फिर धाली और जात्रा किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य शैली है? बताइए किस राज्य का है? तो आंसर क्या बोलिएगा? पश्चिम बंगाल का है। करेक्ट आंसर ये होगा पश्चिम बंगाल का है। पश्चिम बंगाल का जो है प्रसिद्ध नृत्य शैली कौन कौन है? छाऊ भी है, गंभीरा भी है, धाली भी है, जात्रा भी है और बित्रा भी है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं कि एक भारतीय राज्य का शासक जिनके, जिनसे फ्रांसीसियों के साथ मित्रता की वह था, वह कौन था? तो आंसर क्या बोलेगा? टीपू सुल्तान थे। करेक्ट आंसर डी बनेगा, टीपू सुल्तान। दुनिया में सबसे अधिक टाइम जोन किस क्षेत्र मतलब किस देश के पास है? तो आंसर क्या बोलिएगा? टाइम जोन सबसे ज़्यादा जो है 24 टाइम जोन है। विश्व में 24 समय जोन में विभाजित किया गया। इन जोनों में जो है ग्रीनविच और सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पे देखेंगे हम लोग तो किसके पास है? 12 टाइम जोन जो है अमेरिका के पास है। कि अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? तो आंसर बोलिएगा Badruddin Tyabji. Correct answer C होगा। कावेरी संक्रमण अक्टूबर महीने में डैश में मनाए जाने वाला एक त्यौहार है कावेरी। तो आंसर क्या बोलिएगा, कहाँ पे यह होता है? कर्नाटका में। करेक्ट आंसर बी बनेगा, कर्नाटक। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में चार राजनैतिक दलों में से किसका गठन सबसे पीछे हुआ है? सबसे पीछे किसका हुआ है? तो आपको पता है ब्रिटिश कंजर्वेटिव पार्टी, इसका स्थापना कब होता है? तो 1834 में। यूएसएस डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना होती है 1827 में। यूएसएस रिपब्लिकन पार्टी की स्थापना होती है 1854 में। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तो पता ही है 1885 में होता है। तो किसका हो रहा है देख रहे हैं आप, आंसर क्या बोलिएगा, किसका सबसे पीछे हुआ है? तो वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। आंसर डी बनेगा। निम्नलिखित में कौन जनजाति न्यूजीलैंड में पाई जाती है? न्यूजीलैंड में कौन पाई जाती है? माओरी जनजाति। करेक्ट आंसर बी बनेगा, माओरी। और मसाई कहाँ पाई जाती है? तो मसाई यह अफ्रीका में, पूर्वी अफ्रीका कीनिया में पाई जाती है। कीनिया एक देश है, वहाँ पे पाई जाती है। और मग्यार, तो मग्यार आपको बता दें रोमानिया, रोमानिया में पाई जाती है। और ओंगे, ओनगे, ओनगे जो है आपका भारत के अंडमान निकोबार क्षेत्र में पाई जाती है। बताइएगा निम्नलिखित में से कौन त्यौहार जो है सूर्य भगवान और उनकी पत्नी उषा को समर्पित है? कौन सा त्यौहार है बताइए। तो आंसर क्या बोलिएगा, छठ पूजा जो है उनकी पत्नी उषा और सूर्य भगवान की यह पूजा समर्पित है। बताइए उकाई परियोजना किस राज्य में है? उकाई परियोजना किस राज्य में है? तो उकाई परियोजना गुजरात में है। करेक्ट आंसर डी बनेगा, उकाई परियोजना गुजरात में है। अगला बताइए, अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भगवान मृत संघ मतलब इस्कॉन की स्थापना किसने किया था? किसने किया था? तो भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद किए थे। करेक्ट आंसर ये बनेगा। कब किए थे? तो 1966 में किए थे, न्यूयॉर्क में।
अगला बताइए, वायु में वा, वायु में वास्तविक जलवाष्प की मात्रा को क्या कहते हैं? वायु में वास्तविक जलवाष्प की मात्रा को क्या कहते हैं? तो आंसर बोलेगा अपेक्षिक द्रव, अपेक्षिक आर्द्रता बोलेंगे। करेक्ट आंसर सी बनेगा, अपेक्षिक आर्द्रता। अभिनेता और राजनेता शत्रुघ्न सिन्हा की जीवनी का क्या नाम है? इसका नाम क्या है? तो आंसर क्या बोलिएगा? Correct answer B, Anthony but खामोश, एंथिंग एनीथिंग बट खामोश। करेक्ट आंसर बी बनेगा, एनीथिंग बट खामोश। यह बीजेपी के लीडर है, मतलब कि नेता है बीजेपी से, और राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं यह, लोकसभा के भी सदस्य रह चुके हैं ये पटना साहिब से। अगला बताइएगा, प्राणी एवं अधिपाद, प्राणी एवं अधिपाद वर्गों की महत्तम विविधता होती है, किसमें होती है सबसे ज्यादा विविधता? तो आंसर बोलिएगा उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। करेक्ट आंसर बी बनेगा। अगला प्रश्न है, आइसोटोप्स, आइसोहाइट में रेखाएं हैं जो जोड़ती है, किसको किसको जोड़ती है आइसोहाइट में? तो आप बोलिएगा सम वर्षा वाली जगहों को जोड़ती है। आंसर सी बनेगा। अगला देखिए, मौसमी प्रवास के द्वारा अभिलक्षित जो आर्थिक गतिविधि है वह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो वह संबंधित है घुमंतु समूह से। आंसर करेक्ट डी बनेगा, घुमंतु समूह। न्यू मूर, न्यू मूर आइलैंड स्थित है, कहाँ स्थित है न्यू मूर? तो यह स्थित है बंगाल की खाड़ी में। करेक्ट आंसर बी बनेगा। भारत का कौन सा राज्य जो है सुरुंदेश्वर महोत्सव मनाते हैं? सुरुंदेश्वर महोत्सव मनाता है कौन सा राज्य? तो आंसर क्या बोलिएगा? करेक्ट आंसर डी, केरल में मनाया जाता है सुरुंदेश्वर महोत्सव। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख प्रहरी है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख प्रहरी क्या है? तो आंसर क्या बोलिएगा? डब्ल्यूटीओ, विश्व व्यापार संगठन। करेक्ट आंसर डी बनेगा। तसोंगमो झील किस राज्य में पाया जाता है? तसोंगमो झील जो है किस राज्य में है भारत के? तो आंसर बोलिएगा किस राज्य में है? सिक्किम में है तसोंगमो झील। निम्नलिखित में कौन सा बागान फसल की श्रेणी में आता है? कौन सा बागान फसल की श्रेणी में आता है? कॉफी बोलिएगा। Correct answer D coffee. Madhubani चित्रकला शैली का उत्पत्ति जो है किस राज्य से हुआ है? मधुबनी। करेक्ट आंसर डी बनेगा, बिहार से। भारत की पंचवर्षीय योजना डैश में प्रचलित योजनाओं के आधार पर तैयार की गई केंद्रीकृत आर्थिक एवं सामाजिक विकास का कार्यक्रम थी। तो कहाँ से उत्पादित की गई थी? तो यह पूर्व सोवियत संघ यानी रूस से। करेक्ट आंसर बी बनेगा। सौरमंडल का सबसे वा वातमय ग्रह जो है कौन सा है? सबसे वातमय ग्रह कौन सा है सौरमंडल का? तो आंसर बोलिएगा नेपच्यून है। करेक्ट आंसर ये बनेगा नेपच्यून, मतलब वरुण ग्रह।
अगला प्रश्न देखिएगा, तो कह रहा है सबसे शक्तिशाली चोल शासक माने जाने वाले राजराज प्रथम डैश में राजा बने थे। कब राजा बने थे यह? तो राजा बने थे यह 1985 में। करेक्ट आंसर सी बनेगा, 1985 में बने थे। एक पूर्ण रूप से संयोजित नेटवर्क में छः नोड को जोड़ने के लिए कितनी लाइनों की आवश्यकता होती है? कितनी लाइनों की आवश्यकता होती है? तो आंसर बोलेगा n into n minus one by two, यानी छः और गुने पाँच और बट्टे एन छः है तो छः में से घटाई तो पाँच और दो तीन, यानी पंद्रह। तो करेक्ट आंसर ये बन जाएगा पंद्रह। संविधान का सृजन किया गया था, संविधान का सृजन किया गया था किसके द्वारा किया गया था बताइए? तो आंसर क्या बोलिएगा? करेक्ट आंसर बोलिएगा कैबिनेट मिशन के द्वारा। कैबिनेट मिशन 1946, 1946। तो करेक्ट आंसर बी बन जाएगा। आपको पता है संविधान सभा के सदस्य संख्या कितने थे? 389 थे, जिसमें आपको बता दें ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार के प्रत्यक्ष में कितने थे? तो इसमें थे दो सौ बानवे सदस्य जो है ब्रिटिश सरकार के प्रत्यक्ष शासन थे और ग्यारह प्रांतों से मात्र तिरानवे सदस्य देसी रियासत थे और चार गो चीफ कमिश्नर जो चार प्रांतों के लिए जाने जाते थे। अगला प्रश्न देखिएगा, एक छाया कठपुतली जो थिएटर परंपरा क्या है नाम? थोलू बोमलत्ता। थोलू बोमलत्ता किस राज्य से प्रसिद्ध है? तो ये कंफर्म है दोस्तों कि साउथ में ही कोई है, महाराष्ट्र तो होगा नहीं, है ना, या तो केरल, कर्नाटक या आंध्र प्रदेश। तो आंसर क्या बन जाएगा? राइट आंसर आपका ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। बताइए निम्नलिखित में कौन कर्नाटक की एक पूर्व की ओर बहने वाली नदी नहीं है? पूरब की ओर बहने वाली नदी नहीं है कर्नाटक की नदी। तो आंसर क्या बोलिएगा? करेक्ट आंसर बी मांडवी। ये कहाँ है मांडवी नदी? तो यह है गोवा में। करेक्ट आंसर बी बनेगा। अगला प्रश्न देखिएगा, हमारे संविधान की उद्देशिका में नहीं है, क्या नहीं है बताइए? तो आंसर बोलिएगा वयस्क मताधिकार नहीं है। करेक्ट आंसर बी बनेगा, वयस्क मताधिकार नहीं है हमारे संविधान में। पृथ्वी के वायुमंडल में अनुमानित रूप से कितने प्रतिशत आर्गन है? कितने प्रतिशत आर्गन है? तो आप बोलिएगा एक प्रतिशत। करेक्ट आंसर ये बनेगा। और सबसे अधिक नाइट्रोजन है 78.8 प्रतिशत, ऑक्सीजन 20.95 प्रतिशत। उसके बाद और गैसें हैं, है ना, जैसे carbon dioxide, neon, helium, krypton, xenon, hydrogen, ये सब मौजूद है। अगला प्रश्न बताइएगा, निम्नलिखित में कौन सा सागर जो है दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा महासागर है? तीसरा बताना है, तीसरे क्रम पे। तो पहला पे तो आपको पता है कौन आता है, प्रशांत महासागर। दूसरे पे कौन आता है? तो अटलांटिक महासागर आता है। तो तीसरे पे बता दीजिए कौन आएगा, हिंद महासागर आएगा। चौथे पे आर्कटिक महासागर आ जाएगा।
तो क्रम देख लिए हमने, तीसरा बताना था, तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? हिंद महासागर, राइट आंसर बी। अगला बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य नीति निर्देशक तत्व नहीं है? कौन सा एक राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है? कौन नहीं है बताइए। तो आंसर क्या बोलिएगा? वैज्ञानिक मनोदशा की उत्पत्ति जो है उत्थापित करना, वैज्ञानिक मनोदशा को उत्थापित करना, करेक्ट आंसर सी बनेगा यहाँ पे। अगला प्रश्न बताइएगा, भारतीय संविधान में उल्लेखित मूल कर्तव्यों की संख्या कितना है? मूल कर्तव्य कितना है बताना है आपको, तो कितना है टोटल? ग्यारह है। करेक्ट आंसर डी बनेगा। कितना है? ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या है। आपको पता है ग्यारहवां क्या है? शिक्षा है। कब जोड़ा गया था तो ये भी पता होना चाहिए, छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के तहत। अगला बताइएगा, नामीबिया से चीता को डैश में स्थित कूनो नेशनल पार्क में लाया गया, तो वह कहाँ पे है कूनो नेशनल पार्क बताइएगा। तो कूनो नेशनल पार्क सत्रह सितंबर को छोड़ा गया था, यह भी पता होना चाहिए आपको, मध्य प्रदेश में। बताइए, भारत में उत्तरी मैदान पूरी तरह से किस मिट्टी से निर्मित है? उत्तरी मैदान किस मिट्टी से निर्मित है? तो आप बोलिएगा यह जलोढ़ मिट्टी से। करेक्ट आंसर बी होगा, जलोढ़। संविधान सभा की पहली बैठक कब होती है? संविधान सभा की पहली बैठक होती है आपका नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को नई दिल्ली स्थित काउंसिल चैम्बर के पुस्तकालय भवन में होती है। तो करेक्ट आंसर डी बन जाएगा यहाँ पे। और यहाँ पे अध्यक्षता कौन किए थे? तो अस्थायी अध्यक्ष उस समय चुने गए थे वो सच्चिदानंद सिन्हा जी को, क्योंकि सबसे बुजुर्ग थे वहाँ पे। बताइए, किरण देसाई ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? किरण देसाई के द्वारा लिखा गया पुस्तक बता दीजिए। तो आंसर बोलिएगा आप the the inheritance of loss, the inheritance of loss होगा, तो करेक्ट आंसर हमारा बी बनेगा। द इंटरप्रेन्योर ऑफ मैनाली मैलाडीज यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह लिखा गया है झुम्पा लाहिड़ी के द्वारा। The interpret the interpreter of maladies किनके द्वारा? झुम्पा लाहिड़ी के द्वारा लिखा गया है ना। और द इनहेरिटेज ऑफ लॉस यह किरण देसाई जी के द्वारा, the god of small thing Arundhati Roy के द्वारा, द ग्लास पैलेस यह लिखा गया है अमिताभ घोष के द्वारा। बताइए, भारत सरकार द्वारा विकलांगता अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? किस वर्ष पारित किया गया था? तो उन्नीस सौ पंचानवे में। आंसर ये बनेगा। निम्नलिखित में कौन सी पहाड़ियों, कौन सा पहाड़ियाँ मेघालय में स्थित नहीं है? मेघालय में जो नहीं है वो बताना है। तो आंसर क्या बनेगा आपका? जातियाँ हैं और फिर जयंतियाँ हैं, खासी भी है, गारो भी है, यही नहीं है। तो कौन है? जावड़ी। जावड़ी जो है यहाँ पे नहीं है, तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ये, ये तमिलनाडु क्षेत्र में है जावड़ी। राइट आंसर सी होगा। अगला बताइएगा, नाइनटीन सेवेंटी एट में भारत के प्रधानमंत्री निम्नलिखित में कौन थे? बताइए कौन थे? तो आंसर बोलिएगा मोरारजी देसाई जी थे। करेक्ट आंसर बी बनेगा। बताइए, द्वीपीय क्षेत्र जो द्वीप क्षेत्रों सहित भारत के समुद्र तट की अनुमा जो अनुमानित लंबाई कितनी है? अनुमानित लंबाई कितनी है द्वीप क्षेत्रों का? द्वीप क्षेत्र सहित भारत के समुद्र तट की आपको लंबाई बताना है कितनी, तो आंसर क्या बोलिएगा? पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। करेक्ट आंसर सी बनेगा। परंतु मुख्य भूमि यदि पूछा जाए तो कितना है? एक सौ छः किलोमीटर है। अगला प्रश्न बताइएगा कि भारत किस देश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? तो वो कौन सा देश है? वह है बांग्लादेश। करेक्ट आंसर ये बनेगा। और वो कितना? तो चार हजार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर का साझा करता है। और सबसे कम तो अफगानिस्तान के साथ मात्र एक सौ छः किलोमीटर। बताइएगा निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद है? किसमें विधान परिषद है? तो आप बताइएगा ये इसमें है उत्तर प्रदेश में। करेक्ट आंसर सी बनेगा, उत्तर प्रदेश में है। और उत्तर प्रदेश में वर्तमान में जो है छह राज्यों में है। और कौन कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश है, कर्नाटक है, महाराष्ट्र है, बिहार है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, है ना, इसमें विधान परिषद है। अगला प्रश्न बताइएगा, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? बताइए कब लौटे थे? तो आंसर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, जनवरी 1915। कब जनवरी? तो 9 जनवरी, क्योंकि 9 जनवरी को हम लोग एन आर आई डे मनाते हैं, पर, प्रवासी दिवस। बताइएगा कि किसने उन्नीस सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी? कौन किए थे बताइए? तो आंसर बोलिएगा correct answer D, William Jones किए थे। करेक्ट आंसर सी होगा। अगला बताइएगा कि निम्नलिखित में कौन जो है धात्विक खनिज है? कौन धात्विक खनिज है? तो आंसर क्या बोलिएगा? अभ्रक जो है यहाँ पे धात्विक खनिज होगा। करेक्ट आंसर बी होगा। है कि निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने द्रवों के उछाल संबंधी नियम जो है डिस्प्लेसमेंट थ्योरी का प्रतिपादन किया था? तो वह कौन किए थे? आंसर बनेगा आर्किमिडीज। करेक्ट आंसर ये होगा, आर्किमिडीज किए थे। बताइएगा गैसों का दबाव निम्नलिखित में से किससे मापा जाता है? गैसों का दबाव किसमें मापा जाता है? मैनोमीटर में। आंसर सी बनेगा, मैनोमीटर में। अगला बताना है आपको किस प्रकार के दृष्टि दोष से अवतल लेंस से जो मतलब कॉनकेव लेंस से प्रयोग किया जाता है, तो वो कौन सा दृष्टि दोष होता है आपको पता होना चाहिए दोस्तों। आंसर क्या बनेगा बताइएगा इसमें। तो आप बोलोगे यदि आपको नज़दीक की वस्तु नहीं दिखाई देती है, यदि आपको नियरेस्ट वाली नहीं दिखाई देती है तो उसके लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। यदि आपको दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है वस्तु तो उसके लिए उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। तो आंसर इसका क्या बनेगा? अवतल लेंस। और वो कौन? निकट दृष्टि दोष के लिए मायोपिया बोलते हैं जिसे। करेक्ट आंसर सी बनेगा। गन्ने का रासायनिक रूप बताना है, गन्ने का रासायनिक रूप क्या होगा? तो आप आंसर बोलोगे सुक्रोज। करेक्ट आंसर सी होगा। समुद्र जल से शुद्ध जल किस क्रिया से प्राप्त होता है? समुद्र जल से शुद्ध जल जो है किस क्रिया द्वारा प्राप्त होता है? तो आंसर बोलोगे डिस्टिलेशन के द्वारा। करेक्ट आंसर सी बनेगा, डिस्टिलेशन के द्वारा प्राप्त होता है।
अगला बता दीजिए, कह रहा है कि लकड़ी जो जलाने पर मुख्यतः कौन सी गैस निकलती है? लकड़ी जलाने पर मुख्यतः गैस निकलती है कार्बन डाइऑक्साइड, आंसर बी बनेगा सी ओ टू। अगला बताना है आपको, निम्नलिखित में से किस फसल का खाने योग्य भाग फल है? किस फसल का जो है खाने योग्य भाग फल है? तो आंसर क्या बोलेंगे आप? आंसर करेक्ट ए बोलेंगे, नारियल। अगला बताइए, रेगिस्तान में पाए जाने वाली वनस्पति को क्या कहते हैं? रेगिस्तान में जो पाई जाती है वनस्पति उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं जेरोफाइटा, जेरोफाइटास। अगला बताइए, उस अलैंगिक प्रजनन को जिसमें जड़ें, तना, पत्तियां और कलियां से नए पौधे तैयार किए जाते हैं उसे किस नाम से जाना जाता है? उसे जाना जाता है वनस्पतिक प्रजनन के नाम से। आंसर ये बनेगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनाया जाता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनाया जाता है? तो आंसर क्या बोलेगा? जिप्सम से बनाया जाता है। आंसर सी बनेगा, जिप्सम। बताइएगा, बर्फ के साथ नमक को मिलाने पर इसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? इसके गलनांक पर प्रभाव क्या पड़ता है? तो आप बोलोगे वह जीरो डिग्री से कम हो जाता है। आंसर ए बनेगा, जीरो डिग्री से क्या हो जाता है? कम हो जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा गैस जो है चांदी की सतह को काला कर देता है? वो गैस का नाम क्या है? तो उस गैस को नाम बोलिएगा हाइड्रोजन सल्फाइड। क्या बोलेंगे? हाइड्रोजन सल्फाइड जो है ये चांदी को क्या कर देता है? काला कर देता है। H two S hydrogen sulphide. बताइएगा, दूध खट्टा होने का क्या कारण है? दूध जो है खट्टा होने का कारण, क्वेश्चन हम लोग का यहाँ पे है, दूध खट्टा होने का क्या का, क्या कारण होता है? तो आंसर क्या बोलोगे आप? लैक्टिक अम्ल के कारण जो है यह खट्टा हो जाता है। इसी के कारण दही जमती है, आपको पता होना चाहिए दोस्तों। और मांसपेशियों में हमारी लैक्टिक अम्ल जम जाने के कारण जो है मनुष्य में जो थका हुआ महसूस होता है, यानी जैसे हम लोग दौड़ के आते हैं तो हमें थका हुआ फीलिंग फील होता है, तो वो लैक्टिक अम्ल जो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, है ना। कह रहा है कि एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? तो आप बोलोगे कि एसिटाइल सैली सैलिसिलिक, एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल है। करेक्ट आंसर डी बनेगा आपका करेक्ट आंसर। मान्यता में बताइएगा, प्राचीन शहर हम्पी किस साम्राज्य की राजधानी थी? बताइए किस साम्राज्य की राजधानी थी? हम्पी जो थी ये किस साम्राज्य की राजधानी थी? तो आंसर बोलिएगा विजयनगर साम्राज्य की। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब होती है? 1336 में। हरिहर और बुक्का नामक दो व्यक्ति करते हैं इसकी स्थापना। बताइए, बिहार की उत्तर में स्थित है, क्या उत्तर में है? पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या नेपाल? तो आंसर क्या बोलेंगे आप? नेपाल है उत्तर में। और इसका जो है पश्चिम में क्या है? तो उत्तर है, और पूरब में पश्चिम बंगाल है आपका, है ना। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? Right answer option D. बताइएगा, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य के राज्यपालों का प्रावधान करता है? कौन सा अनुच्छेद है? तो आंसर बोलेंगे आप एक सौ तिरपन। अनुच्छेद एक सौ तिरपन जो है यह क्या करता है कि राज्यों में राज्यपालों का प्रावधान करता है।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है कि रामगुंडम ऊर्जा संयंत्र निम्नलिखित में से किसके निर्माण के लिए प्रसिद्ध है? किसके लिए प्रसिद्ध है ये? ऊर्जा संयंत्र से ही क्या रिलेटेड आता है आपका कि यह तापीय ऊर्जा है। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी बनेगा। यहाँ पे 2600 मेगावाट की जो है तापीय ऊर्जा संयंत्र है, है ना। यह नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन जो है एनटीपीसी के अंतर्गत दक्षिण भारत का सबसे बड़ा विद्युत संयंत्र है यह रामगुंडम ऊर्जा संयंत्र। बताइए, नर्मदा नदी निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं बहती है? किससे हो, किस राज्य से होकर नहीं बहती है? तो कौन सा राज्य है बता दीजिएगा। नर्मदा। नर्मदा देखिए यह जो है ना अरब सागर में जाके गिरती है, तो अरब सागर गुजरात पड़ता है, उधर मध्य प्रदेश से तो निकलती ही है, महाराष्ट्र में जाती है, तो उड़ीसा एक बच गया, तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन डी बनेगा। बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप जो है प्रवाल द्वीप है? प्रवाल द्वीप कौन है? तो आंसर क्या बोलेंगे आप? प्रवाल द्वीप जो है लक्षद्वीप है। करेक्ट आंसर डी बन जाएगा आपका। और इसका क्षेत्रफल बता दे लक्षद्वीप का कितना है? तो 32 किलोमीटर है। कितना है क्षेत्रफल? 32 किलोमीटर है। और जिसमें जो है 11 पर जो है मानव आबादी है यहाँ पे, और टोटल जो है 36 यहाँ पे द्वीप है लक्षद्वीप है। बताइए, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? नहीं गुजरती है वह कौन सा राज्य है बताइए आप। तो आंसर क्या बोलेंगे? कौन से राज्य से होकर नहीं गुजरती है? गुजरात से होकर तो जाती ही है, उड़ीसा से नहीं जाती है, त्रिपुरा से जाती है, पश्चिम बंगाल से जाती है। तो आंसर क्या बन जाएगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आपको पता है कि 8 राज्य से होकर जाती है, और कौन कौन से राज्य हैं वो भी आपको पता होगा, तो एक बार सुन लीजिए जरूर। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है ये 8 राज्य। अगला बताइएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक बिहार एवं उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है? वो परियोजना का नाम बता दीजिएगा जो भारत और बिहार और उत्तर प्रदेश की है। तो आप बोलेंगे गंडक परियोजना। करेक्ट आंसर सी बन जाएगा, गंडक। बताइएगा, पंचायती राज संस्थानों पंचायती राज संस्थाओं में मध्यवर्ती स्तर को किस नाम से जाना जाता है? जो मध्यवर्ती स्तर होता है उसे किस नाम से जानते हैं हम लोग? तो मध्यवर्ती कहने का मतलब है दूसरा, पहला कौन है? तो वह ग्राम स्तर पंचायत है। पहला है ग्राम पंचायत, ठीक है ना। दूसरा जो मध्यवर्ती आता है उसे कहते हैं हम लोग प्रखंड या ब्लॉक कहते हैं। तो आंसर यहाँ पे क्या बनेगा हमारा? प्रखंड या ब्लॉक कहिए या फिर पंचायत समिति कहिए। तो राइट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन सी होगा यहाँ पे, है ना। प्रथम क्या कहलाता है? पंचायत, याद रखिए ग्राम पंचायत। दूसरा पंचायत समिति कहलाता है, और जो तीसरा होता है वो क्या होता है? तो जिला पंचायत होता है ना। तो आंसर यहाँ पे हमारा करेक्ट सी बनेगा। अगला बताइएगा, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवाद सीपीआईएम का गठन किस वर्ष किया गया था? कब किया गया था? तो आप बोलेंगे उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। बताइएगा, निम्नलिखित में से किस देश ने पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक वन लॉन्च किया था? तो वह कौन सा है दोस्तों?
और वह कब किया था? तो 1957 में किया था। यह भी याद रखें, स्पुतनिक वन को यह देश का नाम क्या है? तो आंसर बोलेंगे पूर्व सोवियत संघ यानी यू एस एस आर। अब बोलते हैं इसे रूस बोला जाता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए बनेगा। बताइए, थार मरुस्थल है, थार मरुस्थल किस राज्य में है? तो थार मरुस्थल बताइएगा आप राजस्थान में है ना। राइट आंसर ऑप्शन बी। और विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा मरुस्थल वह किस देश में है? तो आप बोलेगा उत्तरी अफ्रीका में है, है ना। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा उसमें? उत्तरी अफ्रीका। अब बताना है आपका कि रेणुका आर्द्रभूमि नामक जो है रामसर आर्द्रभूमि स्थान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में है रेणुका आर्द्रभूमि नामक? तो आप बोलेंगे हिमाचल प्रदेश में। आप बताइए दोस्तों कि आर्द्रभूमि जो रामसर आर्द्रभूमि है यह भारत में टोटल अब वर्तमान में कितनी हो गई है 2024 में? तो आप बोलिएगा टोटल 85 हो गया। अभी वर्तमान में तमिलनाडु का दो और एक मध्य प्रदेश का जुटा है 2024 में, मतलब अभी तक जो है अक्टूबर मास तक अभी तक 10 जुट गया है, है ना, जनवरी से लेकर। बताइए गोदावरी बेसिन का सबसे बड़ा जलग्रहण क्षेत्र निम्नलिखित में से किस राज्य में है? किस राज्य में है? तो आप बोलेंगे सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है, यह महाराष्ट्र से निकलता भी है। तो आंसर क्या बन जाएगा? करेक्ट आंसर बी। बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा, और ये बता दें आपको गोदावरी जो है, गोदावरी नदी की लंबाई कितनी है? तो सोलह सौ पैंसठ किलोमीटर है, आपको पता होना चाहिए। अगला बताइए निम्नलिखित में से कौन सा राज्य, कौन सा राजस्थान राज्य पक्षी है? कौन सा जो है राजस्थान राज्य का पक्षी है? तो आंसर क्या बताइएगा? आंसर बोलेंगे सोन चिड़ैया, है ना, ग्रेट इंडियन बर्ड्स बोलते हैं इसे हम लोग। करेक्ट आंसर सी बन जाएगा। बताइए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा? कौन से अनुच्छेद में है? तो आर्टिकल अनु जो है हमारा 52 है। अनुच्छेद बावन में बोला गया है कि राष्ट्रपति जो होंगे देश के एक संवैधानिक प्रधान होंगे और प्रथम नागरिक कहलाएंगे। बताइए निम्नलिखित में से किस राज्य का साक्षरता दर जो है राष्ट्रीय औसत से सबसे कम है? कौन सा राज्य है? तो आपको पता होना चाहिए यह बिहार राज्य है। करेक्ट आंसर डी बनेगा। अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग, सबसे ज़्यादा जो है किसका है? तो मुंबई और गोवा का है। Essays on population nine seventeen ninety eight नामक अपनी पुस्तक जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत देने का श्रेय निम्नलिखित में से किसे दिया जाता है? किसे दिया जाता है? तो आंसर बोलेंगे थॉमस रॉबर्ट मल्थस को। थॉमस रॉबर्ट माल्थस को करेक्ट आंसर सी बनेगा। एक विशेष दिन पर जो है लोकसभा के अधिकतम कितने तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं? कितने तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं? तो बीस। करेक्ट आंसर बी बनेगा। कितने पूछे जा सकते हैं? बीस। अगला बताइए डोलोमाइट किसका एक अयस्क है? डोलोमाइट किसका अयस्क है? तो आप बोलेंगे मैग्नीशियम का। डोलोमाइट किसका है? मैग्नीशियम का है। मैग्नीशियम का संकेत एम जी होता है। डोलोमाइट किसका अयस्क है? तो यह है मैग्नीशियम का। बताइए अगला प्रश्न कह रहा आमतौर पर निम्नलिखित में से किस अवधि में पृथ्वी के जो है क्वाड्रट्रियम क्वार्टिडज क्वाड्रेंटिड्स नामक जो है उल्कापात दिखाई देता है, पृथ्वी से दिखाई देता है क्वाड्रेंटिड्स, यह उल्का पिंड है, उल्कापात दिखाई देता है। तो कौन से दिन, मतलब कौन से मंथ में दिखाई देता है? तो आंसर आप क्या बोलेंगे, यह दिखाई देता है दिसंबर और जनवरी के मास में। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए बन जाएगा। निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्यों की परिषद में प्रतिनिधित्व है? कौन से राज्य में है बता दीजिएगा केंद्र शासित। तो आंसर बोलेंगे आप पुदुचेरी में। करेक्ट आंसर बी बनेगा। अगला प्रश्न बताइएगा, कोलार गोल्ड फील्ड्स भारत के किस राज्य में स्थित है? आपने केजीएफ देखा होगा तो आपको पता होगा किस राज्य में है दोस्तों। तो राइट आंसर आप बोलेंगे ऑप्शन सी, कर्नाटक में है। अगला प्रश्न बता दीजिएगा, व्यापार संतुलन पद का संदर्भ है, क्या संदर्भ है बताना है आपको। व्यापार संतुलन का संदर्भ क्या है? तो करेक्ट आंसर बोलेंगे आप आयातों एवं निर्यातों में अंतर। करेक्ट आंसर ए बनेगा, आयातों एवं निर्यातों में अंतर। अगला प्रश्न देखा जाए तो बोल रहा है अग्रणी अग्रणी वैक्सीन निर्मा, निर्माता company Serum Institute of India Private Limited निम्नलिखित में से किस कॉरपोरेट घराने से संबंधित रखती है? तो आंसर बोलेंगे साइरस पुणेवाला समूह। करेक्ट आंसर ये बनेगा साइरस पुणेवाला समूह। बता दीजिएगा। श्रीवल श्री वल्लीपुथुर श्रीवल्लीपुथुर हाथी अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में है? नाम से प्रतीत होता है यह किस राज्य का है दोस्तों? तो यह जो है तमिलनाडु का है। करेक्ट आंसर क्या बनेगा? तमिलनाडु, ऑप्शन सी होगा। और चारों ऑप्शन देख रहे हैं ना दोस्तों, साउथ का ही दिया है इस नाम से रिलेटेड, तो ये याद रखें सबसे ज़्यादा जो है अभ्यारण्य कहाँ पे है? तमिलनाडु में ही पड़ रहा है। बता दीजिए निम्नलिखित में से, निम्नलिखित बोल रहे हैं, सिक्किम का निम्नलिखित में से कौन सा समुदाय जो है पारंपरिक रूप से लोक नृत्य जो है चूफाट से संबंधित रखता है? चूफाट से बता दीजिए। तो आंसर बोलेंगे आप लेप्चा। करेक्ट आंसर बी होगा लेप्चा। लेप्चा जनजाति समुदाय जो है यह चूफाट लोक नृत्य से संबंधित है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? तो वह कौन सी कृषि है? आंसर बोलेंगे रोपण कृषि। आंसर ए बनेगा रोपण। बताइए महेंद्रगिरी किसकी एक सबसे ऊंची चोटी है? महेंद्रगिरी जो है किसकी एक सबसे ऊंची चोटी है? तो आंसर बोलेंगे आप पूर्वी घाटी की है। करेक्ट आंसर डी बनेगा, पूर्वी घाटी की है महेंद्रगिरी। महेंद्रगिरी भारत के उड़ीसा राज्य में स्थित है। इसकी ऊंचाई कितना है? तो ये भी याद रखें 1501 मीटर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, फुटबॉल में भूमि से गोल पोस्ट के जो है गोल पोस्ट के बार की ऊंचाई कितनी होती है? गोल पोस्ट की ऊंचाई तो आप बोलेंगे 8 फुट होती है। करेक्ट आंसर डी बनेगा 8 फुट।
बता दीजिएगा। हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया के लेखक कौन है? हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया के लेखक, तो आंसर बनेगा option number A James Mill. कौन है? James Mill. अगला प्रश्न देखिए, भारत में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन था? कौन था? बंगाल गजट। करेक्ट आंसर ये बनेगा बंगाल गजट। और यह बंगाल गजट जो है पहला समाचार पत्र था जो भारत में प्रथम समाचार पत्र निकालने का श्रेय किसको जाता है? जेम्स अगस्टन हिकी को जाता है, जिन्होंने 1780 में, कब? तो 1780 में बंगाल गजट का प्रकाशन किया, किंतु कंपनी सरकार की आलोचना के कारण उन्हें प्रेस जब्त कर लिया गया था। अब बताइए, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब होती है? तो आंसर क्या बताएंगे आप, बताइए। करेक्ट आंसर बोलेंगे 26 जनवरी 1950 को। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। अनुच्छेद 124 के अंतर्गत जो है सर्वोच्च न्यायालय का गठन का वर्णन है, है ना। अब बता दीजिएगा, आर्य समाज का स्थापना होता है, कब होता है आर्य समाज की स्थापना? तो आंसर बोलेंगे आप राइट आंसर ऑप्शन डी 1875 ईस्वी में होता है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने करा है इसकी स्थापना, है ना। अगला प्रश्न बताइएगा, भारत में अंग्रेजी शासनकाल का सबसे भयंकर अकाल निम्नलिखित में से किस दौरान पड़ा था? भारत में अंग्रेजी शासनकाल में सबसे भयंकर जो है अकाल किस दौरान पड़ा था? तो आंसर आप बोलेंगे 1867 से लेकर 78 तक पड़ा था। तो correct answer option B correct answer हो जाएगा यहाँ पे। और उस समय जो है यह किसका शासनकाल था? तो आप बोलेंगे इसका लॉर्ड लिटन का। किसका था शासनकाल? तो लॉर्ड लिटन का शासनकाल था, है ना। और इसमें पता है क्या पड़ा था? यह जो है भारत के कई क्षेत्रों में जो है बहुत बड़ा अकाल पड़ा था, जिसमें लगभग 50 लाख लोग जो है भूखे के कारण कलवकलित हुए थे। और लिटन ने जो है, लिटन ने अकाल के कारण ही जांच हेतु कौन सा एक रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग की स्थापना किया था लिटन। अगला बताइएगा, निर्वाचक नामवाली को सामान्यतः क्या कहा जाता है? क्या कहते हैं हम लोग? मतदाता सूची। करेक्ट आंसर सी बनेगा, मतदाता सूची कहते हैं। बताइए, साइमन कमीशन भारत कब आया था? साइमन कमीशन आपको भी पता होना चाहिए, 8 नवंबर 1928 को, 1927 को आया था। 8 नवंबर 1927 को इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ने साइमन कमीशन की घोषणा करता है और 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन कहाँ पहुंच जाता है? मुंबई पहुंच जाता है ना। ये वहाँ पे साइमन कमीशन घोषणा करता है कब? तो 8 नवंबर 1927 को, है ना, 8 नवंबर 1927 को। और लेकिन भारत आता है वो फरवरी में आता है, कब? तो 3 फरवरी को आता है, 3 फरवरी 1928 को। तो आंसर बनेगा हमारा बी, क्योंकि भारत के लिए पूछा जा रहा है। बताइए, ब्रिटिश भारत में अधिनियम के द्वारा मुसलमानों को पृथक निर्वाचन का अधिकार दिया गया, कौन से अधिनियम के तहत? तो आंसर बोलेंगे आप मार्लो मिंटो सुधार 1909। करेक्ट आंसर बी बनेगा। इसमें जो है पृथक निर्वाचन का अधिकार दिया गया मुसलमानों को। बताइए, इनमें से किस महिला समाज सुधारक को पंडित कहा गया था?
किस महिला समाज सुधारक को पंडित कहा गया था? तो आंसर बोलेंगे आप करेक्ट आंसर बी रामाबाई को। करेक्ट आंसर बी होगा रामाबाई। बताइए नील विद्रोह कहाँ हुआ था? नील विद्रोह कहाँ पर हुआ था? तो आंसर बोलेंगे बंगाल में। करेक्ट आंसर सी बनेगा, बंगाल में हुआ था। और यह जो नदिया जिला में स्थित जो गोविंदपुर गांव में हुआ था, सितंबर अठारह सौ उनसठ में हुआ था। अगला प्रश्न बताइएगा, यह नील नील विद्रोह के जो है अत्याचारों का खुला जो है चित्रण दीनबंधु मित्र ने अपने नाटक जो है नील दर्पण में किया है। बताइए अपना अगला प्रश्न, महारानी विक्टोरिया की घोषणा पत्र किस वर्ष आया था? कब आया था उनका घोषणा पत्र? तो आप बोलेंगे अठारह सौ अंठावन ईस्वी को आया था। करेक्ट आंसर बी बन जाएगा। अगला प्रश्न बताइएगा, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय रिजर्व बैंक के मौद्रिक नीति का एक स्थान नहीं है? मौद्रिक नीति का स्थान कौन नहीं है? तो आंसर क्या बोलेंगे आप? करेक्ट आंसर सी, वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी। करेक्ट आंसर सी बनेगा। अगला प्रश्न बताइए, 1904 में स्थापित अभिनव भारत था, अभिनव भारत क्या था बताइए? 1904 में स्थापित अभिनव भारत था, क्या था यह? तो आप बोलेंगे क्रांतिकारी गतिविधियों के संबंध में गुप्त संगठन था यह। करेक्ट आंसर ए बनेगा। और इसकी स्थापना जो है कौन के थे? बी डी सावरकर के थे। इस संगठन की स्थापना कब हुआ था? 1904 तो दिया ही है, और बी डी सावरकर जी के द्वारा किया गया था। और यह कहाँ पे किया गया था? तो यह संगठन की स्थापना पुणे में किया गया था। अगला प्रश्न बताना है आपको, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन कितने वर्ष की अवधि के लिए किया गया है? कितने वर्ष के लिए किया गया है? तो आप बोलेंगे पांच वर्षों के लिए किया जाता है वित्त आयोग का गठन। अगला प्रश्न बताइएगा, भारत के भारत के अकाल संहिता की सिफारिश किस आयोग के द्वारा किया गया था? भारत के लिए अकाल संहिता की सिफारिश किस आयोग के द्वारा किया गया था? तो आंसर बोलेंगे आप स्ट्रैची आयोग। अभी जस्ट आप उनको बताए हैं अकाल आयोग जब पड़ा था तो, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी और लॉर्ड लिटन के समय पड़ा था अठारह सौ छिहत्तर से लेके अठहत्तर के बीच में, है ना। अगला प्रश्न बताइएगा, कह रहा है कि मूल नायक समाचार पत्र से कौन संबंधित है? मूल नायक, मुक नायक, मूल बोल रहे हैं, मुक नायक जो है समाचार पत्र किससे संबंधित है? तो आप आंसर क्या बोलेंगे? Correct answer B doctor Bhimrao Ambedkar ji, doctor Bhimrao Ambedkar. बताइए इनमें से किसने तिलक को जो है भारतीय असंतोष का जनक कहा है? कौन बोला है जो तिलक को क्या बोला है? भारतीय असंतोष का जनक। तो आंसर क्या बोलेंगे? Right answer option D Valentine Chirol बोले थे। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। भारत में अशांति के जन्मदाता किनको माना जाता है? यह जो है कौन बोले हैं? सर will जो है वैलेंटाइन सिरोल बोले थे बाल गंगाधर राव तिलक जी को।
अगला प्रश्न बताइए, इनमें से किस व्यक्ति को गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? किनको मानते थे? सभी को पता है, गोपाल कृष्ण गोखले जी को। करेक्ट आंसर सी बन जाएगा आपका यहाँ पे। अगला प्रश्न बताइए, न्यू इंडिया व कॉमनवेल्थ समाचार पत्रों का संबंध क्या था? इसका संबंध क्या था? एनी बेसेंट से था। आंसर डी बनेगा, संस्थापक थे इस पत्र के। अगला प्रश्न बताइएगा, कौन सा नियम जो है यह बताता है कि ज्वार भाटा के लिए चंद्रमा और सूर्य की स्थितियां जिम्मेदार है? कौन बताता है? तो आप बोलेंगे गुरुत्वाकर्षण के नियम। करेक्ट आंसर बी बनेगा, गुरुत्वाकर्षण के नियम। चंद्रमा एवं सूर्य की आकर्षण शक्ति के कारण जो है जल के ऊपर उठना तथा गिरना जो ज्वार भाटा कहलाता है, और सागरीय जो सागरीय जल के ऊपर उठकर आगे बढ़ना को ज्वार तथा सागरीय जल के नीचे गिरकर पीछे लौटने को हम लोग क्या कहते हैं? भाटा कहते हैं। तो आंसर इसका करेक्ट बी बन गया। अब पहला कि सिंधु सभ्यता संस्कृति की खोज कब हुई थी? सिंधु सभ्यता संस्कृति की खोज कब होती है? तो 1921 में होती है। और खोज कौन करते हैं? तो दयाराम साहनी जी के द्वारा किया जाता है। आंसर बन जाएगा राइट आंसर सी। बताइएगा, द्वितीय बौद्ध संगीति जो द्वितीय बौद्ध सभा होता है उसका आयोजन कहाँ पर होता है? द्वितीय बौद्ध सभा, उससे पहले आप जान लो कि प्रथम बौद्ध संगीति जो होती है वो कब होती है? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व होती है और वो कहाँ पे होती है? राजगीर में होती है। अध्यक्ष कौन होते हैं? महाकश्यप होते हैं और शासनकाल अजातशत्रु का रहता है। लेकिन हमारा द्वितीय पूछा है तो द्वितीय बौद्ध संगीति ये होती है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व पहले और यह होती है वैशाली में होती है। कहाँ पे होती है? वैशाली। करेक्ट आंसर यहाँ पे बी बनेगा। और उस समय अध्यक्ष थे सबाकामी और उस समय शासनकाल था कालाशोक का। और तृतीय जो बौद्ध संगीति होती है यह दो सौ पचास ईसा पूर्व होती है, यह भी ईसा पूर्व में होती है और यह होती है पाटलिपुत्रा में। और उस समय जो थे अध्यक्ष कौन थे? मोगली तिस, मोगली पुत्तिस थे और उस समय शासनकाल था अशोक का। और चौथी जो बौद्ध संगीति होती है वो 90 ईस्वी में होती है और यह कहाँ पे होती है? कुंडलवन, यानी कि कुंडलवन कहाँ? जम्मू कश्मीर में होती है। उस समय अध्यक्ष कौन थे? वसुमित्र मतलब अश्वघोष थे और शासनकाल था कनिष्क का। अगला प्रश्न बताइएगा, भारतीय नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारतीय नेपोलियन किसे कहते हैं? तो आंसर बताइए। करेक्ट आंसर आप बोलेंगे कि समुद्रगुप्त को कहा जाता है। भारतीय नेपोलियन किसे कहते हैं? समुद्रगुप्त को। अगला प्रश्न बताइएगा, समहर्ता कौन था? समहर्ता कौन था? तो आंसर क्या बोलेंगे आप? करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, महासंग महासंग्रहकर्ता को समाहर्ता कहा जाता था। आंसर ए बन जाएगा। राजस्व विभाग का प्रमुख अधिकारी होता था, जिसका मुख्य अर्थ क्या होता है? राजस्व इकट्ठा करना और आय व्यय का ब्यौरा रखना तथा वार्षिक बजट को तैयार करना, है ना। अगला प्रश्न बताया है कि मोहम्मद गजनवी ने अपना अंतिम सैन्य अभियान भारत पर कब किया था? कब किया था मोहम्मद गजनवी ने? तो आंसर बोलेंगे आप दस सौ सत्ताईस ईस्वी में किया था। मोहम्मद गजनवी भारत पर लास्ट सत्रहवां आक्रमण था, इसका अंतिम आक्रमण था। अगला प्रश्न बताइएगा, चालीसा ग्रुप, ग्रुप ऑफ फोर्टी की शक्तियाँ को किसने तोड़ा था? कौन तोड़ा था? तो आंसर बोलेंगे आप बलबन ने तोड़ा था। कौन तोड़ा था? बलबन। करेक्ट आंसर बी बनेगा। बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा लाला लाजपत राय के लेखनों में से एक नहीं है? कौन नहीं है बताना है आपको। तो आंसर बोलेंगे the history of Arya Samaj, ये इनके द्वारा लिखा गया। The the story of my deportation deportation ये भी है। Unhappy India, India wins freedom जो है इन इनका नहीं है। तो ये जो इंडिया विंस फ्रीडम नामक पुस्तक है अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा लिखी गई है। तो आंसर क्या बन जाएगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है कि पंद्रह सौ पंद्रह सौ उनतीस में किसने दक्षिण बिहार का आक्रमण किया? दक्षिण बिहार पर आक्रमण किया लेकिन शेर खां के द्वारा परास्त हो गया। तो वो कौन था? तो आंसर क्या बताएंगे आप? नुसरत शाह था। कौन था? नुसरत शाह पंद्रह सौ उनतीस में किया था। अगला प्रश्न बताइएगा, एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल जो है हैवलॉक द्वीप कहाँ पर स्थित है? हैवलॉक द्वीप कहाँ पर है? तो आंसर बोलेंगे आप अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में है। आंसर ये बनेगा। अगला प्रश्न देखिएगा, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने नेतृत्व किया था? बिहार में अठारह सौ सत्तावन का नेतृत्व, तो आंसर बताएंगे वीर कुंवर सिंह किए थे। आंसर बी बनेगा, जगदीशपुर से। मिजोरम में, मिजोरम के पारंपरिक जो है बांस नृत्य को क्या कहा जाता है? बांस नृत्य को क्या कहते हैं? तो चेराव कहते हैं। आंसर सी बनेगा, क्या कहते हैं? चेराव। अगला प्रश्न बताइएगा, कह रहा है कि बंगाल विभाजन को किसके समय जो है उलटा उलट दिया गया था? बंगाल विभाजन को किसके समय उलट दिया गया था? तो आंसर बताएंगे आप लॉर्ड हार्डिंग के समय उलट दिया गया था 1910 में। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय जो है भारत के वायसराय बने थे, है ना। किसके बाद? तो लॉर्ड मिंटो के बाद। उसके समय में महत्वपूर्ण कार्य था जो राजा जो जॉर्ज पंचम का भारत आगमन 12 दिसंबर 1911 को, जो दिल्ली में एक भव्य दरबार का आयोजन होता है, जो बंगाल विभाजन को रद्द करने की घोषणा, भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली हस्तांतरित कर दिया गया। अगला प्रश्न है कि किस घटना ने गांधी जी को भारत के स्वतंत्रता संग्राम के क्षेत्र में लाकर खड़ा कर दिया था? तो वह कौन था अधिनियम? आंसर बताएंगे आप, करेक्ट बोलेंगे रॉलेट अधिनियम। आंसर ए बनेगा। ब्लैक एक्ट कहते हैं उसके हम लोग, काला अधिनियम एक तरह से बोलते हैं। 6 अप्रैल 1919 को देशव्यापी जो हड़ताल आया था। अगला प्रश्न बताइएगा, कह रहा है कि 1946 से लेकर 1950 के दौरान संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? तो आप बताएंगे राजेंद्र प्रसाद जी थे। करेक्ट आंसर डी बनेगा, संविधान सभा के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद जी। अगला बताइए, टाटा लौह एवं इस्पात कंपनी की स्थापना सिंहभूमि जिले जो है साकची में किस वर्ष किया गया था? कब किया गया था? तो आप बताएंगे 1907 ईस्वी में झारखंड में, तत्कालिक जो बिहार राज्य पड़ता है वहाँ पे जमशेदपुर टाटा जी के द्वारा किया गया था। बताइए, भगवान बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त करने के लिए लंबे वर्ष तक तपस्या और साधना की व्यतीत किए थे, कहाँ पर किए थे? तो आंसर बताएंगे आप गया में। आंसर डी बनेगा।
गया में किया था। अगला प्रश्न, और छः वर्ष की, छः वर्ष की कठिन तपस्या के साथ उनको क्या हो जाती है? ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है पीपल के वृक्ष के नीचे, जो गौतम बुद्ध से नाम से प्रसिद्ध हो जाते हैं। नील नदी किस जो है महाद्वीप में प्रवाहित होती है? नील नदी बताना है आपको, किस महाद्वीप में प्रवाहित होती है? तो आंसर आप बताएंगे अफ्रीका महाद्वीप में। करेक्ट आंसर ए बनेगा। विश्व की सबसे लंबी नदी है। आ, आगे बताना है आपको निम्नलिखित सागरों या महासागरों में कौन सा पनामा नहर के द्वारा जुड़ी हुई है? कौन पनामा नहर जुड़ी हुई है? तो अटलांटिक महासागर तथा प्रशांत महासागर यह जुड़ी हुई है पनामा सागर के द्वारा, यह जो है पनामा नहर द्वारा जुड़े हुए हैं। अगला बताना है आपको क्वेश्चन, दल बदल विरोध कानून से संविधान का कौन सा संशोधन संबंधित है? तो वह कौन सा संशोधन है? आंसर बताएंगे आप। करेक्ट आंसर सी, बावनवां संविधान संशोधन है। कब आया था? तो उन्नीस सौ पचासी में आया था, नाइनटीन एटी फाइव में आया था। अगला प्रश्न है कि विश्व नर्स दिवस कब मनाते हैं? विश्व नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर बताएंगे बारह मई को। करेक्ट आंसर बी बनेगा, बारह मई को मनाया जाता है। निम्नलिखित में कौन सा यूरोप के रूढ़ प्रदेश का एक उदाहरण, एक प्रमुख उद्यम है? प्रमुख उद्यम बताइए, यूरोप के रूढ़ प्रदेश का एक प्रमुख उद्यम क्या है? तो आंसर बताएंगे आप, औद्योगिक उद्यम है। करेक्ट आंसर सी बनेगा, औद्योगिक उद्यम, जहां कई प्रकार की खनिज आधारित उद्योग स्थापित है। भारत में निम्नलिखित में से पर्वतों का उत्तर से दक्षिण की ओर हमें सही क्रम में बताना है। कहाँ? उत्तर से दक्षिण की ओर, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ बताना है। तो सबसे पहले हिमालय, हिमालय के बाद क्या है? हिमालय, फिर हिमालय, फिर विंध्य, विंध्यन, फिर सतपुड़ा, फिर नीलगिरी। तो आंसर क्या बन जाएगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन ए बनेगा। अगला प्रश्न है कि पाक जल संधि किसके मध्य स्थित है? पाक जल संधि किसके मध्य स्थित है? तो आ, आप बोलेंगे भारत और श्रीलंका के बीच है। करेक्ट आंसर ये बनेगा, भारत और श्रीलंका के बीच में है। निम्नलिखित राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में किसमें जुआरी नदी प्रवाहित होती है? किसमें जुआरी नदी प्रवाहित होती है? तो आप बताएंगे गोवा में होती है। करेक्ट आंसर बी बनेंगे। और मांडवी नदी के किनारे स्थित है यहाँ पे गोवा, और गोवा की राजधानी कहाँ पे? पणजी है। अगला प्रश्न बनता है कि निम्नलिखित में से किसे भारत सरकार का जो है प्रथम विधि अधिकारी समझा जाता है? प्रथम विधि अधिकारी किसे कहते हैं? महान्यायवादी को कहा जाता है। करेक्ट आंसर सी बनेगा, जिसे हम लोग अटॉर्नी जनरल भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित कमेटियों में से कौन सी एक पंचायती राज संस्था से संबंधित नहीं है? पंचायती राज संस्था से कौन संबंधित नहीं है? तो आंसर बन जाएगा इसमें correct P V N Rao committee जो है यह पंचायती राज संस्था से नहीं संबंधित है। नहीं तो अशोक मेहता समिति, एल एम सिंघवी समिति संबंधित है, अशोक मेहता समिति है, बलवंत राय मेहता समिति भी संबंधित है। अगला प्रश्न बन रहा है क्या कि निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा गया है? तो वो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद थर्टी टू, अनुच्छेद बत्तीस है। भारतीय संविधान की हृदय एवं आत्मा कहा गया है।
काकीनाडा जो भारत के गैस पाइपलाइन नेटवर्क में एक विशेष स्थान रखता है, किस स्थान पर स्थित है? तो यह स्थित है आंध्र प्रदेश में। करेक्ट आंसर सी बनेगा। काकीनाडा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न है कि महिलाओं के लिए वन स्टॉप सेंटर योजना निम्नलिखित में से किसके द्वारा वित्त पोषित है? किसके द्वारा वित्त पोषित है? तो आंसर बताएंगे निर्भया फंड के द्वारा वित्त पोषित है। करेक्ट आंसर बी बनेगा। और यह योजना जो है 1 अप्रैल 2015 से शुरू किया गया है। अगला प्रश्न बनना है क्या कि संघ लोक सेवा आयोग के संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन सौंपता है, किसको सौंपता है? यूपीएससी जो है अपना वार्षिक जो प्रतिवेदन होता है वो किसे सौंपते हैं? वो राष्ट्रपति को सौंपते हैं। करेक्ट आंसर बी बनेगा। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान भारत के संविधान के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद जो है कारखानों में बच्चों के नियोजन की प्रतिषेध करता है? तो अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद का नाम है अनुच्छेद 24। करेक्ट आंसर डी बनेगा, जो 14 वर्ष से कम बच्चों के कारखानों में नियोजन से प्रतिषेध करता है। निर्वाचन आयुक्त को हटाया जा सकता है, किसके द्वारा हटाया जा सकता है निर्वाचन आयुक्त को? तो आप बताएंगे मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर जो है राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। तो करेक्ट आंसर बी बनेगा। अगला प्रश्न है कि संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो आप बताएंगे बी एन राव जी थे। कौन थे? बी एन राव जी थे। आंसर सी बनेगा। अगला प्रश्न है कि शिमला में स्थित संस्कृति एवं सभ्यता अध्ययन केंद्र का क्या नाम है? इसका क्या नाम है? तो आंसर बताएंगे टैगोर सेंटर है। क्या नाम है इसका? टैगोर सेंटर। आंसर बन जाएगा ऑप्शन ए। यह टैगोर जो नाम है टैगोर सेंटर, यह भारत के तत्कालिक जो राष्ट्रपति उस समय थे 2013 में कौन थे? तो प्रणब मुखर्जी, जो हिमाचल प्रदेश के शिमला में जो भारतीय उन्नत अध्ययन जो है आई आई ए एस में जो है संस्कृति एवं सभ्यता का अध्ययन के लिए जो है टैगोर केंद्र का उद्घाटन किए थे। तो एक तरह से ये क्या बन जाएगा, ये आपका शिमला में स्थित जो है संस्कृति एवं सभ्यता अध्ययन केंद्र का नाम क्या है? तो ये टैगोर सेंटर हो गया। अगला प्रश्न बताइएगा, कावारती निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है? कावारती। तो आंसर क्या बताएंगे, कावारती किसकी है? लक्षद्वीप की है। करेक्ट आंसर डी बनेगा। अंडमान एवं निकोबार द्वीप का क्या है? तो आप बोलेंगे पोर्ट ब्लेयर है। और लद्दाख का क्या है? तो लद्दाख का लेह है। जम्मू कश्मीर का वो पता है श्रीनगर और जम्मू है, ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन। वर्ष 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच किस जल संधि पर हस्ताक्षर हुआ था? तो आंसर बताएंगे सिंधु जल संधि पे हुआ था। करेक्ट आंसर डी बनेगा यहाँ पे। भारत के किस भारतीय प्रधानमंत्री ने वर्ष 1999 में शांति घोषणा पर हस्ताक्षर करने के लिए लाहौर बस यात्रा किए थे? तो वह कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। करेक्ट आंसर बी बनेगा 1999 में।
अगला है सरयू नदी के तट पर बसे शहर की पहचान करना है हमें, तो बताना है कौन है सरयू नदी पे बसा कौन सा शहर है, तो आप बताएंगे अयोध्या जो है किस पे है, सरयू नदी पे है। करेक्ट आंसर सी होगा यहाँ पे। अगला बताइए निम्नलिखित में से कौन सा भारत में अंग्रेजी शिक्षा के एक बड़े समर्थक थे? कौन थे अंग्रेजी के बड़े समर्थक जो थे, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था टी वी मैकाले था, लॉर्ड टी वी मैकाले, जो अट्ठारह सौ जो अट्ठारह सौ चौंतीस ईस्वी में भारत आया था और उसे गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद के विधि सदस्य के तौर पर नियुक्त किया था किया गया था। और उसने जो इसके बाद जो है वो क्या किया, जिसके बाद जो है सार्वजनिक सार्वजनिक शिक्षा समिति के अध्यक्ष पर नियुक्त किया गया। और 1835 में जस्ट एक साल बाद जो है 35 में उसने अपनी एक परमानन मतलब स्मरण पत्र जो था गवर्नर जनरल परिषद के समक्ष प्रस्तुत किया और उसके बाद लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने उसे स्वीकार कर लिया और अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम 1835 पारित कर दिया गया। अगला प्रश्न देखिएगा कि खुले बाजार की क्रियाएं निम्नलिखित में से किस नीति का जो है अंग है, किस नीति का अंग है? तो आप क्या बताएंगे, यह साख नीति का अंग है। किसका अंग है? तो साख नीति का। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन सी बनेगा। अगला बताइए भारतीय राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में पद से त्याग देना पड़ता है, किस परिस्थिति में देना पड़ता है? तो आप बताएंगे महाभियोग, आर्टिकल 61 के तहत, है ना। आंसर ए बन जाएगा। और यह महाभियोग जो है कहाँ से लिया गया है? तो अमेरिका से। करेक्ट आंसर ए बनेगा। बताइए निम्नलिखित में से कौन सा भारत और चीन के बीच एक स्थित पहाड़ी दर्रा है, कौन सा है पहाड़ी दर्रा? तो आप बताएंगे काराकोरम दर्रा जो है एक स्थित है। आंसर ए बनेगा। अगला प्रश्न है कि लोकसभा के निर, निर्णायक मत कौन देता है? लोकसभा में निर्णायक मत देता कौन है? तो आप बोलेंगे अध्यक्ष देते हैं लोकसभा में। और वो कौन सा अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद 100 के एक के तहत। भारत में औद्योगिक विकास की शुरुआत कब से होती है? औद्योगिक विकास की शुरुआत होती है आपको 1948 से। करेक्ट आंसर बी बनेगा। इसी वर्ष जो है स्वतंत्र जो वर्ष जो है स्वतंत्रता भारत की भारत सरकार के द्वारा अपनी प्रथम औद्योगिक नीति जारी किया गया था। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू पी आई का पूरा नाम क्या है? डब्ल्यू पी आई का पूरा नाम क्या है? तो इसे थोक मूल्य सूचकांक यानी होलसेल प्राइस इंडेक्स बोला जाता है। तो आंसर कौन सा बनेगा? Correct answer D, wholesale price index. Right answer D होगा। बताइए वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो डब्ल्यू सी सी बी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। आंसर सी बनेगा। और इसकी स्थापना कब होती है? यह 2007 में होती है।
अधिनियम, ये वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की धारा 38 के 2 के तहत जो ब्यूरो अपराधों को गिरफ्तार करने हेतु संगठित वन्यजीव अपराध गतिविधि से संबंधित सूचना जानकारी इकट्ठा करने और उसका विश्लेषण करने, करने व राज्यों और अन्य जो है प्रवर्तन एजेंसी को प्रेषित करने के लिए है। अगला बताना है कि भारत में योजना बनाने की नीति बनाई गई है, अपनाई गई थी, किनके द्वारा अपनाई गई थी योजना बनाने की नीति? तो आप बताएंगे जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। करेक्ट आंसर ये बनेगा। जो स्वतंत्रता के बाद राष्ट्रीय योजना आयोग का गठन इसी उद्देश्य से किया गया था। जनसंख्या में बिहार डैश है, क्या है? भारत का सबसे बड़ा राज्य, भारत का दूसरा सबसे, भारत का तीसरा सबसे, चौथा। तो आंसर बन जाएगा करेक्ट आंसर सी, तीसरा सबसे बड़ा राज्य है। पहला कौन है? यूपी, सेकंड महाराष्ट्र और थर्ड में है ऑप्शन सी। भारत, भारतीय संविधान में जो है संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? भारतीय संविधान में संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? तो यह राष्ट्रपति में निहित है। ऑप्शन सी बनेगा अनुच्छेद 53 के तहत। बिहार की जनसंख्या कितना से अधिक है? कितना से अधिक है? तो अब तो 12 करोड़ से भी अधिक हो गई है। करेक्ट आंसर डी बनेगा। ये जो बिहार की जनसंख्या है डैश से अधिक है। देखिए जो मैंने अभी 12 करोड़ समथिंग मतलब 12 करोड़ से अधिक बताया, ये जातीय जनगणना अभी जो हुई है 2023 में, इसके अकॉर्डिंग मैंने बताया है ना। लेकिन जो आपको क्या रखना है दोस्तों, 2024 में हुई उसके अकॉर्डिंग मैंने बताया, लेकिन जो है अभी हमें क्या रखना है तो 2011 के अकॉर्डिंग ही रखना है, है ना, क्योंकि 2026 में जनगणना होने वाली है दोस्तों, तो वो जब आएगी उसके बाद ना उसके डाटा ज्ञात करेंगे। तो 2011 के अनुसार जो हम लोग की कितनी है तो आंसर सी होगा। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन सी होगा। अगला जो सेक्शन आता है वो क्या है? सामान्य विज्ञान एवं गणित। तो देखिए इसमें पहला प्रश्न क्या बनता है आपका, जब लोहे की कील में जंग लगती है तब आयरन ऑक्साइड बनता है ना, ऐसी स्थिति निर्माण होती है, ऐसी स्थिति निर्माण होती है तो कील के भार में क्या हो जाती है? बढ़त के साथ होती है। करेक्ट आंसर सी बनेगा। वाकई में वजन बढ़ जाती है, आयरन ऑक्साइड बनता है। अगला बताइएगा, प्रकाश वर्ष जो है इकाई है, किसका इकाई है बताना है आपको, तो यह दूरी की है। आंसर बनेगा बी, लाइट ईयर डिस्टेंस का यूनिट है। अगला, अल्फा कण में दो धनात्मक आवेश चार्ज होते हैं, इनका द्रव्यमान निम्नलिखित में से एक के लगभग बराबर होता है, किसके बराबर होता है? तो आप बोलेंगे हीलियम के एक परमाणु के द्रव्यमान के बराबर होता है। करेक्ट आंसर बी बनेंगे। अगला प्रश्न बताइएगा, कह रहा आयनिक यौगिक के संदर्भ में निम्नलिखित में से कथनों पे हमें विचार करना है। तो प्रथम कथन क्या है कि आयनिक, आयनिक यौगिक जो है अल्कोहल, अल्कोहल में अघुलनशील होते हैं, बात तो सत्य है। आयनिक यौगिक जो है ठोस अवस्था में विद्युत के सुचालक होते हैं, बिल्कुल गलत, यानी ऑप्शन मेरा सिर्फ और सिर्फ सही है ए।
अगला बताना है आपको कि पौधे की लंबाई में वृद्धि निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक नहीं है। क्या चीज़ आवश्यक नहीं? तो आप बोलोगे सोडियम उसमें आवश्यक नहीं है उसकी लंबाई के लिए। आंसर बी करेक्ट होगा। डॉल्फिन निम्नलिखित में से किस वर्ग के उदाहरण है? डॉल्फिन जो है यह मैमल्स के उदाहरण है, प्राणी वर्ग का। अगला बताइए, वह स्थान जहाँ कंप्यूटर प्रोग्राम एवं डेटा जो है संचयित करता है वह क्या कहा जाता है? वह कहा जाता है आपका ऑप्शन सी स्टोरेज यूनिट कहा जाता है। राइट आंसर सी बनेगा। अगला बता दीजिएगा, दो रेलगाड़ियों का चाल जो है दे रखा है पाँच अनुपात आठ, यदि दूसरी रेलगाड़ी चार घंटा में चालीस किलोमीटर चलती है तो पहली रेलगाड़ी की चाल हमें किलोमीटर प्रति घंटा में बताना है कि कितना हो जाएगा। तो देखिए दूसरी रेलगाड़ी की चाल जो है कितना है चार सौ, और कितना ये घंटे में जाता है चार, निकाल लो स्पीड आ जाएगा आपके पास कितना सौ किलोमीटर प्रति घंटा आ गया। ठीक, सौ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही दूसरी, तो पहली का क्या हो जाएगा, पहला का जो होगा आपका, पहला का हो जाएगा सौ बट्टे आठ और गुने पाँच होगा, काटिए इसको, कटने वाला है चार दूना आठ, चार से पच्चीस टाइम है, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस बट्टे दो, इसे और भी छोटा कर सकते हैं तो कितना हो जाएगा sixty two point five kilometre प्रति सेकेंड हो जाएगा। तो आंसर क्या आएगा हमारे पास, पहली गाड़ी की जो स्पीड है वो sixty two point five kilometre प्रति सेकेंड है, ऑप्शन नंबर बी है। अगला प्रश्न बताइएगा कि वह तापक्रम, वह तापक्रम जिस पर जो है फ़ारेनहाइट एवं सेल सेंटीग्रेड दोनों स्केलों के मान जो है समान होते हैं, तो वो कौन सा है, माइनस चालीस डिग्री है, ऑप्शन बी करेक्ट। अब अगला बताइए कि अनावश्यक मतलब खराब ईमेल को क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं स्पैम, आंसर ही बनेगा। सूची वन और दो को हमें मिलाना है, तो आइए सूची वन और दो को देखते हैं। नीला थोथा किससे रिलेटेड है बताना है आपको, नीला थोथा, तो नीला थोथा आप बताएंगे कॉपर सल्फेट से है। और एप्सम लवण जो है ये किससे है, तो एप्सम लवण बता दीजिए किससे है, तो एप्सम लवण बताइएगा आप मैग्नीशियम सल्फेट से है। किससे है, magnesium sulphate. Baking soda, baking soda को क्या कहते हैं हम लोग दोस्तों, बेकिंग सोडा को कहते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं। और कास्टिक सोडा को कहते हैं सोडियम कार्बोनेट। यानी फुलफिल कौन कर रहा है दोस्तों, तो आप बोलेंगे ऑप्शन नंबर आपका डी इसमें फुलफिल कर रहा है, करेक्ट आंसर डी बनेगा। अगला बताना है सूची, सूचना की सबसे छोटी इकाई जिसे एक कंप्यूटर समझा जाता है और क्रिया कर सकता है को डैश कहते हैं, उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं बीट, आंसर डी बनेगा। डेटा मतलब सूचना कंप्यूटर में डैश के रूप में स्टोर की जाती है, किसके रूप में स्टोर किया जाता है, तो आंसर बताएंगे आप ऑप्शन नंबर बी फाइल के रूप में स्टोर किया जाता है।
कह रहा है कि कीड़े पानी की सतह पर बिना डूबे झूम सकते हैं, यह किसके कारण होता है बताइए। तो आप बताएंगे पानी के पृष्ठ तनाव के कारण होता है। करेक्ट आंसर सी बनेगा। तापक्रम की जो है एस आई इकाई है, तापक्रम की एस आई इकाई क्या है? तो आप बताइए क्या बोलेंगे, कैल्विन बोलेंगे। आंसर ये बनेंगे कैल्विन। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ई का एक अच्छा स्रोत है? ई का एक अच्छा स्रोत क्या है? तो ताज़ा सब्जियां, ताज़ी सब्जियां विटामिन ई का अच्छा स्रोत है। मानव मस्तिष्क का जो है कौन सा भाग भूख, प्यास और तथा निद्रा को, निद्रा का केंद्र है? तो कौन सा है? आप बोलेंगे हाइपोथैलेमस। आंसर ए होगा हाइपोथैलेमस। एक अगला प्रश्न कि मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि जोड़े के रूप में मौजूद रहती है? बताइए कौन रहती है? तो आप आंसर बताएंगे अधिवृक्क। करेक्ट आंसर है। सौ डेसिबल रॉ का जो है प्रबलता स्तर संगत होगा, किसके संगत होगा यह? तो आंसर क्या बताइएगा? आंसर बताएंगे करेक्ट आंसर डी, एक मशीन शॉप से आने वाले शोरगुल के। आंसर डी बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, एक क्षैतिज वृत्त में स्थिर चाल से घूम रहे पिंड के लिए निम्नलिखित में से कौन सा स्थिर रहेगा? कौन स्थिर रहेगा? तो आप बताएंगे गतिज ऊर्जा जो है वो स्थिर रहेगी। आंसर डी बन जाएगा। अगला देखिए, कुकिंग ताप पर स्थित रहने वाला जो है क्लोरो क्लोरीन युक्त जो कृत्रिम स्वीटनर है जिसका रूप तथा स्वाद जो है शक्कर की तरह होता है, निम्नलिखित में से कौन सा है? वो कौन सा है? तो आप बताएंगे सुक्रोज है। कौन सा है? सुक्रोज है। करेक्ट आंसर सी बताएंगे। अगला बता दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी एंटीबायोटिक नहीं है? एंटीबायोटिक कौन नहीं है? तो आंसर क्या बताएंगे? ऑक्सीटोसिन जो है एंटीबायोटिक नहीं है। यहाँ पे ऑक्सीटोसिन एक जो है पेप्टाइड हार्मोन है जो कि जो और बाद बाकी सभी क्या है? एंटीबायोटिक है ना। अगला बताइए, हेपेटाइटिस बी विषाणु का उद्भवन काल कितने दिनों का होता है? विटामिन हेपेटाइटिस बी विषाणु का जो है उद्भवन काल होता है कितने दिनों का? तो आप आंसर बताएंगे तीस से एक सौ अस्सी दिन का होता है। जैसे आरबीसी का कितना होता है आपको पता होना चाहिए, एक सौ बीस दिन होता है ना, डब्ल्यूबीसी का दो से चार दिन। कि स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो आंसर क्या बताएंगे आप? अबुल कलाम आजाद जी थे। करेक्ट आंसर सी बनेगा, शिक्षा मंत्री। अगला बताइए, निम्नलिखित में से कौन असहयोग आंदोलन से जुड़े हुए थे? कौन असहयोग आंदोलन से जुड़े हुए थे? जो असहयोग आंदोलन कब हुआ था? तो असहयोग आंदोलन से जो जुड़े हुए थे उनका नाम था Lala Lajpat Rai ji. Correct answer C बनेगा, लाला लाजपत राय असहयोग आंदोलन के सक्रिय जुड़े हुए नेता थे। अगला बताइए, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान जो है पानी से पानी में तैरती है? कौन सी चट्टान है जो पानी में तैरती है? तो आप आंसर बताएंगे झावा, है ना, प्यूमिक बोलते हैं उसको हम लोग इंग्लिश में। आंसर डी बनेगा, प्यूमिक जो है क्या होती है? पानी में तैरती है।
अगला प्रश्न बताइएगा, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष किया गया था? किस वर्ष किया गया था? तो आप बताएंगे उन्नीस सौ बिरासी में। आंसर ये बनेगा उन्नीस सौ बिरासी। मगध और इसकी राजधानी पाटलिपुत्र जो सारे संसार में प्रसिद्ध हुई को किसने बसाया, किसने बनवाया था? तो आंसर क्या बोलेंगे? Correct answer option A Sher Shah Suri ने। करेक्ट आंसर ये बनेगा शेरशाह सूरी। और पटना का जो पाटलिपुत्र है, ये पाटलिपुत्रा किसने बनवाया था? तो पाटलिपुत्रा बनवाया था उदयन, और इस पाटलिपुत्र का पटना नाम दिए थे शेरशाह पंद्रह सौ इकतालीस में, फिफ्टीन फोर्टी वन में। बताइए पंद्रह सौ इक्यावन में शुरू की गई भारत की पहली पंचवर्षीय योजना कृषि उत्पादन को बढ़ावा देने की दृष्टि से कृषि और सिंचाई पर ध्यान केंद्रित करने के लिए निम्नलिखित में से किस आर्थिक मॉडल पर आधारित थी? किस पर आधारित थी? तो प्रथम बोलेंगे आप हैरोड डोमर मॉडल पे, दूसरा पीसी महालनोबिस पे था। करेक्ट आंसर बी बनेगा। अगला बताइएगा, स्वतंत्र भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी बनी थी उत्तर प्रदेश की। आंसर डी बनेगा। अगला बताइए, निम्नलिखित में से कौन ऐसे स्वतंत्रता सेनानी थे जिनकी डिजाइन के आधार पर वर्तमान भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को डिजाइन किया गया था? तो आंसर क्या बताइएगा आप? आंसर करेक्ट बोलिएगा पिंगलई वेंकैया। आंसर सी बनेगा पिंगलई वेंकैया। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन देश के पास संयुक्त राष्ट्र वीटो पावर है? किस देश के पास जो है संयुक्त राष्ट्र में वीटो पावर है? तो वो कौन देश है? बांग्लादेश के पास नहीं, भूटान के पास नहीं, भारत के पास नहीं, चीन के पास है। आंसर ए बनेगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा संरक्षण की एक विधि है? मृदा संरक्षण की कौन सी विधि है इसमें? तो आप बताओगे मल्चिंग जो है यानी छाद, ये क्या है? मृदा संरक्षण की विधि है। आंसर बी बनेगा। बताइए, हिंद महासागर के संस्थापक थे, हिंद महासागर के संस्थापक कौन थे? हिंद हिंदू महासभा है ना, हिंद महासागर नहीं दोस्तों, हिंदू महासभा के संस्थापक कौन थे? तो आंसर क्या बताइएगा? Madan Mohan Malviya, Madan Mohan Malviya. Answer correct A बनेगा। बताइए, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ किसकी आत्मकथा है यह? तो यह आत्मकथा है महात्मा गांधी जी की। करेक्ट आंसर बी बनेगा, महात्मा गांधी। संविधान सभा का अध्यक्ष निम्नलिखित में कौन थे? संविधान सभा के अध्यक्ष देखा जाए तो कौन थे? देखिए इसमें अस्थायी अध्यक्ष वाले तो दिए नहीं, अस्थायी अध्यक्ष वाले हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, सच्चिदानंद सिन्हा जी का ऑप्शन ही नहीं, तो करेक्ट आंसर ए बनेगा। लोकसभा को, लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करते हैं? तो आंसर बताइएगा करेक्ट आंसर डी, राष्ट्रपति करते हैं। अगला बताइए, पुर्तगाली खोजकर्ता वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में कहाँ उतरा था? कहाँ उतरा था दोस्तों? कालीकट बंदरगाह केरल में पड़ता है। उस समय जमोरिन राजा थे, उनका स्वागत किए थे। आंसर करेक्ट बी बनेगा।
पश्मीना शॉल नामक जो है मशीन शॉल किन बकरियों के अधोलोम से बुना जाता है? कौन सी बकरी के अधोलोम से बुना जाता है यह? तो आंसर बताइएगा आप, कश्मीरी बकरी के। करेक्ट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न देखें, Hi I am an atheist शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? Hi I am an atheist शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आंसर बताइएगा Bhagat Singh. Correct answer option C होगा। और यह कब प्रकाशित हुआ था? तो 1931 में हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किसने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किया था? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले किए थे। उन्नीस आंसर बी बनेगा, 1905 में किए थे। देखिए, मांडो किस राज्य की लोक नृत्य एक रूप है? मांडो, मांडवी नदी कहाँ बहती है दोस्तों? आपको पता है गोवा में। ये मांडो किस राज्य की लोकगीत का एक रूप है? तो आंसर क्या बताइएगा? गोवा ही है। करेक्ट आंसर डी बनेगा। बताइए, कवि कालिदास किसकी दरबारी कवि थे? किसके दरबारी कवि थे कवि कालिदास जी? तो आंसर क्या बताएंगे आप? आंसर सी, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के। करेक्ट आंसर सी बनेगा। बताइए, बिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो आप बताएंगे कर्नाटक से होकर, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश से होकर जाती है। करेक्ट आंसर ए बनेगा। निम्नलिखित में कौन सी नदी गोदावरी की सहायक नदी नहीं है? कौन नहीं है सहायक नदी बताना है आपको। तो आंसर क्या बताइएगा? कोयना जो है यहाँ पे इसकी सहायक नदी नहीं है। आंसर ये बनेगा। पेन, गंगा, वर्धा और पूर्णा जो है इसकी सहायक है। भारत में कुल कितने द्वीप है? कुल कितने द्वीप हैं? तो आंसर क्या बताना है आपको? राइट आंसर ऑप्शन डी, दो सौ सैंतालीस द्वीप हैं टोटल। अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है कि नगर मंदिरों में आमतौर पर वास्तुकला की कौन सी शैली होती है? नागर मंदिरों में आमतौर पर वास्तुकला की कौन सी शैली होती है नागर में? तो आंसर क्या बताएंगे? नागर। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, उत्तर भारतीय में होती है नागर शैली। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? तो आंसर क्या बताएंगे? हुमायूं का मकबरा स्थित है दिल्ली में। करेक्ट आंसर सी बनेगा। बताइए, दीन इलाही किसने शुरू किया था? दीन इलाही कौन शुरू किया था? आंसर क्या बनेगा? अकबर ने शुरू किया था। दीन इलाही कब शुरू किया था? तो पंद्रह सौ बिरासी में। अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय ओजोन संरक्षण सोलह सितंबर को मनाया जाता है। हुमायूं नामा किसने लिखा था? गुलबदन बेगम ने लिखी थी, इसकी चचेरी बहन थी। महावीर का जन्म हुआ था, कहाँ पे हुआ था महावीर का जन्म? आंसर बताइए कहाँ पे हुआ था महावीर जी का जन्म? तो आंसर बताएंगे आप, आंसर जो कुंडल ग्राम में था, कुंडल ग्राम में नहीं हुआ था। इनका जन्म कुंडल ग्राम के जो है गायत्री कुल के जो है प्रधान सिद्धार्थ के यहाँ इनका हुआ था। कब हुआ था? तो 540 ईसा पूर्व में हुआ था। और इनकी माता का नाम क्या था? त्रिशला, जो लिच्छवी की राजकुमारी थी। तो आंसर क्या बन जाएगा? Right answer option B. अगला बताइएगा कि कौन सा प्रथम वेद है? कौन सा प्रथम वेद है? तो कौन सा है? सबसे पहला वेद है ऋग्वेद। करेक्ट आंसर डी बनेगा। इसमें टोटल दस मंडल है, दस सौ अट्ठाईस सूक्ति है, आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न देखेंगे, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? बंगाल का विभाजन हुआ कब था? तो आंसर बताएंगे 1905 में हुआ था। 19 जुलाई 1905 के तत्कालिक वायसराय कौन था? कर्जन था। भारतीय संविधान के कौन सा अनुच्छेद आपातकाल के उद्घोषणा से संबंधित है? आपातकाल के उद्घोषणा से, तो आप बताएंगे तीन सौ बावन। करेक्ट आंसर सी बनेगा, अनुच्छेद तीन सौ बावन है। बताइए टीन खनिज का भंडार किस राज्य में है? टीन जो है किस राज्य में है भंडार? तो आप बताएंगे छत्तीसगढ़ में। आंसर ये बनेगा। निम्नलिखित में कौन सा नृत्य रूप जो है हिमाचल प्रदेश में प्रचलित है? कौन सा नृत्य रूप हिमाचल में प्रसिद्ध है? तो हम बताएंगे, आप बताएंगे नाटी। नाटी है हिमाचल प्रदेश में प्रसिद्ध। पंचायती राज संस्थाओं को निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के द्वारा संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? बताइए कौन सा संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत जो है पंचायती राज संस्था को संवैधानिक प्रदान किया गया है। तो करेक्ट आंसर सी बन जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, सुंदरवन डेल्टा किन नदियों के द्वारा बनता है? सुंदरवन, तो आप बताएंगे गंगा और ब्रह्मपुत्र। करेक्ट आंसर ये बन जाएगा। और ये सुंदरवन डेल्टा कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। बता दीजिएगा। यमुना एक्सप्रेस किन दो शहरों को आपस में जोड़ती है? किन दो शहरों को आपस में जोड़ती है? तो आप बताएंगे ग्रेटर नोएडा और आगरा को जोड़ती है। आंसर सी बनेगा। एक सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी है। दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी जो है के टू निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रेणी में पाई जाती है? तो आंसर बताएंगे आप काराकोरम श्रेणी में पाई जाती है। करेक्ट आंसर बी बनेगा। आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर है। चंपारण आंदोलन किसने शुरू किया था? तो महात्मा गांधी शुरू किए थे। कब शुरू किए थे? उन्नीस सौ सत्रह में शुरू किए थे। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण निम्नलिखित में से किस वर्ष हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय जो आरबीआई है उसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो आंसर बताएंगे उन्नीस सौ पैंतीस में हुआ था। करेक्ट आंसर सी बनेगा उन्नीस सौ पैंतीस। अगला प्रश्न देखेंगे, एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब होता है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, तो आंसर क्या बताएंगे आप? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो होती है यह होती है उन्नीस सौ पचासी को। करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर आपका राइट आंसर सी बनेगा, बम्बई में होता है। अगला बताइए, बिरसा मुंडा किस राज्य से संबंधित है? बिरसा मुंडा झारखंड राज्य से संबंधित है। आंसर बी बन जाएगा। पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचासी को बिरसा मुंडा का जन्म होता है।
अगला प्रश्न देखेंगे, मिश्रित अर्थनीति पद का अर्थ क्या है? मिश्रित अर्थनीति पद का अर्थ क्या है? तो आंसर क्या बताएंगे आप? अर्थ है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसका डी बनेगा। अगला प्रश्न देखा जाए, अगला है कि गीतांजलि की रचना किसने किया है? तो गीतांजलि के लिए उनको नोबेल प्राइज मिला था, वो कौन थे? रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए बनेगा, रविन्द्रनाथ टैगोर, 1910 में। मिजोरम की राजधानी क्या है बता दीजिए। मिजोरम की राजधानी, तो आंसर बताएंगे आइजोल है मिजोरम की राजधानी। निम्नलिखित में से किस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाते हैं हम लोग? अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में 29 जुलाई को मनाते हैं। आंसर ए बनेगा। कोसी नदी किस राज्य में बहती है? कोसी नदी किस राज्य में बहती है? तो आप बताओगे बिहार की शोक कहलाती है। निम्नलिखित में से कौन भूटान का सबसे ऊंचा पर्वत है? भूटान का सबसे ऊंचा पर्वत बताना है आपको। भूटान का ऊंचा पर्वत कौन है? तो आंसर बताएंगे आप गंगखर पुनसुम, गंग गंगखर पुनसुम है। आंसर सी करेक्ट बनेगा। यह जो है हिमालय में तिब्बत की सीमा के पास स्थित है। अगला प्रश्न देखेंगे, कौन पृथ्वी का बाह्य भाग है? पृथ्वी का बाह्य भाग कौन है बताइए। तो आप बताएंगे ऑप्शन नंबर डी है, ए है वायुमंडल, जलमंडल और स्थलमंडल, ये सभी क्या है? पृथ्वी के बाह्य भाग है। आंसर डी करेक्ट होगा आंसर। भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना किस वर्ष किया गया था? भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना कब हुआ था? तो आंसर बताएंगे 1902 में हुआ था, है ना, कर्जन के समय में हुआ था 1902 में। और अध्यक्षता कौन किया था? थॉमस रैली की अध्यक्षता में हुआ था, विश्वविद्यालय का आयोग आया था, थॉमस रैली के अध्यक्षता में आया था। अब आगे नेक्स्ट सेशन जो आता है वो सामान्य विज्ञान एवं गणित रहता है। देखिए इसमें क्या क्वेश्चन बनता है आपका, कह रहा है कि प्रकाशीय जो यू, भी और एफ के बीच हमें संबंध बताना है, तो वो कौन सा संबंध है? तो आपको पता है कि one by F equal one by V plus one by U होता है। तो आंसर कौन सा करेक्ट होगा? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा। दर्पण सूत्र। अगला देखिए, प्रत्येक 10 ओम मान के दो प्रतिरोधों को समानांतर में जोड़ने से संयोजन का प्रभावी मान क्या होगा आपको बताना है। संयोजन का प्रभावी मान क्या हो जाएगा? तो आपको पता है कि one by R equal one by R one और plus one by R two होता है ना। तो वन बाई आर वन कितना है? तो दस है और प्लस दस, तो करिए कितना आ जाएगा दस और एक एक करिएगा तो दो, यानी दो से काटिएगा एक बट्टे पाँच, यानी आर की वैल्यू आ जाएगी पाँच ओम। तो right answer option B correct answer हो जाएगी। बताइए सूर्य प्रकाश के फोकस हेतु निम्नलिखित में से किसका प्रयोग होता है? किस दर्पण या किस लेंस का उपयोग होता है? सूर्य प्रकाश के फोकस हेतु निम्नलिखित में से किसका प्रयोग होता है? तो आंसर बताएंगे अवतल दर्पण का होता है। करेक्ट आंसर सी बताएंगे।
अवतल दर्पण पर जब आपतित होती है तो परावर्तन के बाद जो है दर्पण के फोकस से होकर गुजरती है। अगला प्रश्न बताइए, गुरुत्वीय नियतांक कैपिटल जी का मान आपको बताना है। कैपिटल जी का मान कौन सा होगा? इसका एक ही यूनिट देख रहा है, newton metre square per KG square, यही करेक्ट आंसर होगा। Six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square per KG square. तो right answer option B correct answer हो जाएगा। अगला बता दीजिएगा, केपलर के ग्रहीय गति के प्रथम नियम के अनुसार ग्रह की गति होती है। ग्रह की गति कैसी होती है? तो आप बताएंगे दीर्घवृत्तीय कक्षाएं में होती है। आंसर बी बनेगा। अगला देखिए, प्रकाश तरंग जो है, प्रकाश तरंग को किसने प्रतिपादित किया था? प्रकाश तरंग को कौन प्रतिपादित किया था? तो आंसर बताएंगे हाइगेंस। करेक्ट आंसर ये बनेगा। हाइगेंस कब किया था? सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी में किया था। अगला प्रश्न देखेंगे, ये बोर्ड मास का है दोस्तों, बहुत ही सिंपल है। आप देखो इस होल को पहले ब्रेक करना है फ्रैक्शन में, फिर इस होल को ब्रेक करो फ्रैक्शन में, और यहाँ पे इसका मतलब मल्टीपल, मल्टीपल होगा तो आप कट काट सकते हो यहाँ पे। फिर इसको जो है डिवाइड करना है, पहले इसको पूरे वर्क करने के बाद इसको नीचे यहाँ पे बाई में ला देना अपॉन में, और इसे आप बना सकते हो, ठीक है। तो इसे आप ब्रेक करो, कितना हो जाएगा इक्कीस बटा, जब बना ही देते देखो ये फोर आपके पास जो है, इसे आप कर दो कितना हो जाएगा इक्कीस बट्टे पाँच, ठीक है, माइनस ये कितना हो जाएगा इकतीस बट्टे दस का ये हो जाएगा आठ बट्टे सात, है ना, इतना हो जाएगा। पहले इसे आप ब्रेक करो, और भी छोटा हो सकता है क्या, ये सात से नहीं कटेगा, दस से नहीं कटेगा, तो इसे अभी छोटा नहीं, टोटल हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। तो कितना हो जाएगा इक्कीस बट्टे पाँच माइनस ये करोगे गुना तो कितना हो जाएगा एक सौ चौबीस बट्टे पैंतीस। अच्छा ये पाँच से काट दिया गया है, पाँच और ये चार, तो ये गुना किया गया है तो एक सौ चौबीस बट्टे पैंतीस। अब देखो इसमें से हम एलसीएम ले लेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, पैंतीस आ जाएगा, ठीक है। और इसे घटा दो तो एक सौ सैंतालीस में से एक सौ चौबीस घटा दो तो कितना आ जाएगा आपके पास, आपके पास आ जाएगा तेईस बट्टे पैंतीस, तेईस बट्टे पैंतीस, ठीक है। ये आपके पास इसका वैल्यू कितना आ गया तेईस बट्टे पैंतीस, ठीक है। अब इसे डिवाइड करना है किससे, तो इसका आप वैल्यू निकालिए, तो इसका कितना हो जाएगा अट्ठारह एक उन्नीस बट्टे तीन, ठीक है, माइनस ये कितना हो जाएगा पंद्रह एक सोलह बट्टे पाँच, और गुने करना है दो एक तीन बट्टे दो। काट के देखिए कोई कटने वाला है, इसे काटिए आठ टाइम्स में, और तो कोई कटेगा नहीं, तो उन्नीस बट्टे तीन और माइनस हो जाएगा चौबीस बट्टे पाँच। एलसीएम ले लो, कितना हो जाएगा पंद्रह। अब इसका एलसीएम जब पंद्रह आ गया तो इसे घटा लो, ninety five minus seventy two घटा दोगे तो कितना आ जाएगा आपका, तो पंद्रह बट्टे तेईस बट्टे जो है पंद्रह आ जाएगा आपका, कितना आ जाएगा तेईस बट्टे पंद्रह। तेईस इसका कितना था दोस्तों, तेईस बट्टे पैंतीस था, और इसे पंचानवे में से बहत्तर घटाएं तो कितना आ गया है दोस्तों, तो इसका आ गया है आपके पास तेईस बट्टे पंद्रह आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे डिवाइड है तो आपको पता है रूल क्या होता है, डिवाइड में ये चेंज हो जाता है, डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर बन जाता है, न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर बन जाता है। तो क्या करेंगे, पंद्रह को ऊपर कर देंगे और तेईस को नीचे कर देंगे, है ना। तो करो यहाँ पे पंद्रह को नीचे और तेईस को ऊपर, मल्टीपल यहाँ पंद्रह और नीचे तेईस होगा, तेईस से तेईस कैंसिल, काटो पाँच सत्ते और पाँच तिहाई यानी तीन बट्टे सात। ऑप्शन कौन सा रह रहा है? तो करेक्ट आंसर आपका सी नंबर। नेक्स्ट बताना है आपको, कह रहा है कि भारत द्वारा जो है प्रक्षिप्त प्रथम उपग्रह कौन सा है? आर्यभट्ट है। कब किया गया था? 1975 में। किसके सहयोग से? यूएसएसआर के सहयोग से, मतलब रूस के सहयोग से। बताइएगा, जब चीनी के मूल्य में 50% की वृद्धि होती है तो एक व्यक्ति चीनी पर अपना व्यय को केवल 25% बढ़ाता है, उसे चीनी के उपभोग में कितना प्रतिशत दशमलव के दो स्थानों तक आपको कमी करनी होगी, ये बताना है। तो आइए हम लोग बना के देखते हैं। मान लेते हैं उपभोग में प्रतिशत की कमी कितना है, एक्स प्रतिशत है। चलिए यहाँ पे हम लोग बनाते हैं, कितना है, एक्स प्रतिशत की कमी है, तो 25 इक्वल जो है 50 माइनस वाई और माइनस जो है 50 वाई बाई हंड्रेड। चलिए इसे सॉल्व करते हैं तो कितना आ जाएगा आपके पास, three y by two equal हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब तो इसे कटने वाली है नहीं, ठीक है, तो वाई की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी, फिफ्टी बाई थ्री हो जाएगा। ये करेंगे तो पचास और बटे ये वाई है दोस्तों, ठीक है, बाई थ्री आ गए। इसे हम लोग और ब्रेक करेंगे तो सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन, तो आपके पास आंसर कितने आ जाएगी, sixteen point six seven, option number अब देख रहे हैं डी करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है क्या इसमें कि what equal volt गुने क्या होता है, क्या होता है बताओ आप, तो आप बताइएगा एम्पियर होता है। Watt equal volt into ampere होता है। अगला प्रश्न बताना है, कह रहा है कि चंद्रग्रहण होता है जब, चंद्रग्रहण कब होता है, तो जब पृथ्वी जो है सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है तब होता है। तो आंसर बी करेक्ट आंसर होगा। बताइए, दो किलोग्राम तांबा का तीन सौ तीस, तीन सौ तीस किलो से जो है तीन सौ तिरपन किलो तक तापक्रम बढ़ाने से, अच्छा कैल्विन, यहाँ से के से मतलब है कैल्विन दोस्तों, 303 कैल्विन से तीन सौ तिरपन कैल्विन तक तापक्रम बढ़ाने की आवश्यक ऊष्मा क्या है ये बताना है। जो कि तांबे की विशिष्ट जो है ऊष्मा धारिता कितना है, तो तीन सौ पचासी जूल पर केजी पर कैल्विन है। तो आंसर क्या हो जाएगा बताइएगा, तो आप आंसर बताना है, करेक्ट आंसर बी होगा यहाँ पे, अड़तीस हज़ार पाँच सौ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दो के जी गुने तीन सौ पचासी, दो गुने तीन सौ पचासी आप करोगे गुने तीन सौ तिरपन माइनस तीन सौ पाँच है ना, तीन सौ पचास, तब फिर करेंगे दो गुने पचास गुने दो सौ पचासी जूल, तो टोटल आ जाएगा अड़तीस हज़ार पाँच सौ। अगला प्रश्न बताइएगा कि टेप रिकॉर्डर में टेप पर जो है शब्द का रिकॉर्ड किया जाता है, किसके रूप में किया जाता है, तो आंसर बताएंगे आप, प्रतिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के रूप में किया जाता है। आंसर ये बनेगा।
अगला बताइए, रीड बिना नली का बाद है, रीड जो है बिना नली का बाद है, तो आंसर क्या बताएंगे? करेक्ट आंसर बी बांसुरी। अगला बताइए, बेकेलाइट डैश से उपलब्ध किया जाता है, बेकेलाइट किससे उपलब्ध किया जाता है? तो आप आंसर बोलेंगे फिनॉल एंड फॉर्मेल्डिहाइड से, फिनॉल एंड फॉर्मेल्डिहाइड से बेकेलाइट प्राप्त किया जाता है। अगला देखिए, हाइड्रोजन की द्रव्यमान संख्या बताना है, हाइड्रोजन की द्रव्यमान संख्या कितनी है? तो आप आंसर बताएंगे एक है। सोडा वाटर में प्रस्तुत कौन सा गैस जो है प्रयोग होता है? सोडा वाटर में कौन सा प्रस्तुत होता है? कार्बन डाइऑक्साइड होता है, सी ओ टू होता है। करेक्ट आंसर सी बन जाएगा आपका। अगला प्रश्न बताइएगा, निम्नलिखित में से कौन यौगिक में कौन सा जो है ऑडियो फॉर्म अभिक्रिया देता है? निम्नलिखित यौगिकों में कौन जो है ऑडियो फॉर्म अभिक्रिया देता है? तो आंसर क्या बताएंगे? करेक्ट आंसर एसीटोन, ये करेक्ट होगा। अगला बताइए, ऑक्सैलिक एसिड जो है H two C two O four में जो है सी मतलब ऑक्सीकरण संख्या आपको बताना है, तो ऑक्सीकरण संख्या कितनी है इसकी? ऑक्सीकरण संख्या इसका तीन है। और कैसे बनेगा ऑक्सीकरण संख्या? तो आइए यहाँ पे हम लोग बना के देखते हैं इसकी ऑक्सीकरण संख्या किसका, तो H two C two O four में हमें किसका निकालना है? तो सी का, सी की जो है ऑक्सीजन संख्या जो है हमें बतानी है कि कितनी होगी, है ना। तो यहाँ पे हम क्या लेते हैं, संख्या जो है इसका एक्स ले लेते हैं, तब क्या हो जाएगा एक गुने दो है ना इसकी वैल्यू, प्लस दो गुने एक्स, क्योंकि हमें सी का ही निकालनी है यहाँ पे कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या, और plus four x minus two equal zero होगा। तो यहाँ से कैलकुलेट करोगे तो कितना आ जाएगा, टू एक्स इक्वल सिक्स, यानी एक्स की वैल्यू थ्री। तो हमारे पास एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ऑप्शन नंबर करेक्ट सी बन गई। अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है कि तांबा का शत्रु कौन तत्व होता है? तांबा का शत्रु कौन तत्व होता है? तो आंसर बताएंगे गंधक। आंसर ये बनेगा गंधक। कार्बन एवं हाइड्रोजन को छोड़कर पिरिडीन में होता है, कार्बन एवं हाइड्रोजन को छोड़कर पिरिडीन में क्या होता है? तो आप आंसर बताएंगे राइट आंसर बी नाइट्रोजन होता है। राइट आंसर क्या बनेगा, नाइट्रोजन। स्टेनलेस इस्पात डैश का एक मिश्र धातु है, किसका एक मिश्र धातु है? तो आप आंसर बताएंगे इस्पात प्लस क्रोमियम प्लस निकेल का है। करेक्ट आंसर ए बनेगा।